हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास टेंथ का अगला वन शॉट जिसका नाम है प्रायिकता। probability का आज हम लोग वन शॉट कंप्लीट करने वाले हैं। टेंथ क्लास का आज अंतिम लेक्चर है। अगर देखा जाए अपना, हम लोगों ने एक एक करके सारे लेक्चर्स के वन शॉट कंप्लीट कर लिए हैं। पूरे चैप्टर्स जो अभी दिए गए थे स्टार्टिंग से, आज फोर्टीन नंबर का चैप्टर है, तो जो हमारे पीछे थर्टीन चैप्टर जो बचे पहले के चैप्टर थे उनका हमने वन शॉट जो रिवीजन है वो कर लिया ऑलरेडी। ठीक है, तो जिस भी बच्चे ने अभी तक वो पुराने लेक्चर्स अगर नहीं देखे हैं किसी कारणवश या जो भी दिक्कतें थी, तो उनको जरूर डिटेल में कंप्लीट कर ले। मैंने सारे लेक्चर्स बहुत प्रॉपर बनाए हुए हैं, सिर्फ उसमें लॉन्ग क्वेश्चंस की ही प्रैक्टिस कराई है, कुछ शॉर्ट क्वेश्चन भी कराए, बाकी लॉन्ग क्वेश्चन मैक्सिमम मैंने जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लॉन्ग क्वेश्चंस में सारे चैप्टर्स के जो लॉन्ग क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट है वो मैंने वन शॉट के माध्यम से आपको कराए हैं ताकि आप अच्छे से पूरे चैप्टर का रिवीजन कर सकें। ठीक है, और एक तो क्योंकि हम लोग लाइव क्लासेस में जो शॉर्ट है वो तो प्रैक्टिस काफ़ी कर ही रहे हैं, तो जो हमारे पास वन शॉट वीडियोस आ रहे हैं इनमें हम सिर्फ लॉन्ग क्वेश्चन ज़्यादा ध्यान देते हैं ताकि लॉन्ग क्वेश्चंस की भी अपनी प्रैक्टिस हो जाए डिटेल में। ठीक है, तो सब लोग प्रॉपर उन लेक्चर्स को जरूर टाइम से कंप्लीट कर लीजिए। आज अपने पास अंतिम लेक्चर है, अपने पास काफ़ी टाइम है अभी। अभी कम से कम अगर प्रत्येक बोर्ड के एग्जाम की बात करें तो सभी में एक महीने तो है ही, मतलब फिक्स एक महीना तो सभी में ही बाकी है, कुछ में ज़्यादा बाकी है, जैसे यूपी बोर्ड में अभी करीब डेढ़ दो महीने बाकी है, लेकिन सभी में एक महीने तो कंफर्म बाकी है क्योंकि बिहार बोर्ड के एक फरवरी के बाद से एग्जाम स्टार्ट है और कुछ राजस्थान बोर्ड के भी अभी स्टार्ट हो जाएंगे फरवरी में। तो एक महीना मान लो अगर एवरेज ले लें तो एक महीना सभी के पास है, सभी को सारे वन शॉट मिल गए, डिटेल में लेक्चर आपके पास है, बाकी लाइव क्लासेस के माध्यम से आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जो मतलब एमसीक्यू हैं, जो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं और कुछ लॉन्ग क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस वो होती रहेगी। मॉडल पेपर भी आपको करा रहे हैं ताकि आपका मतलब इतनी इस लेवल तक की तैयारी हो सके ना कि जब आप एग्जाम में बैठेंगे तो कोई एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन नहीं लगेगा आपको कि ये सेम क्वेश्चन आपने ना किया हो, मतलब उस पैटर्न के तो मिलेंगे ही सारे, उसमें कोई शक नहीं। मैक्सिमम चांस होंगे कि आपने वो क्वेश्चन आपने लगाए ही होंगे, उस टाइप के क्वेश्चन आपने यहाँ पर लगाएंगे होंगे, क्लास में जरूर लगाए होंगे। तो बिना किसी देरी के हम लोग अपना लास्ट लेक्चर जो है इसको स्टार्ट करते हैं। probability जो चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ लोगों ने नाइन्थ में भी पढ़ रखा होगा, नहीं पढ़ रखा होगा तो ज्यादा परेशान नहीं होना, मैं डिटेल में ही पढ़ाऊंगा, मतलब कि धीरे से ही चलूंगा आराम से, क्योंकि दो ही एक्सरसाइज है, 14.1 14.2। सिंपल क्वेश्चन बनते हैं, बहुत कम चांस है इनसे लॉन्ग क्वेश्चन बनने का। ज्यादातर जो क्वेश्चन होगा वो एमसीक्यू में आएगा या एक नंबर में या दो नंबर में या तीन नंबर में भी इसमें क्वेश्चन बनता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, बहुत आसान चैप्टर है ये, बस एक बार अच्छे से समझ लो तो हर जगह ये काम आएगा। देखो नाइन्थ से पढ़ा है, अभी टेंथ में भी है, इलेवंथ में भी मिलेगा, ट्वेल्थ में भी मिलेगा और हर जगह बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। इसके अलावा जब ट्वेल्थ पास आउट करके भी तुम लोग बड़े होकर जब कुछ कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करोगे वहां पर भी probability मिलती है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर बेसिक हमारा अभी से अच्छा होगा तो सारे लेवल के हम क्वेश्चंस लगा लेंगे। अभी हम टेंथ लेवल की बात करेंगे, जितना हमारे एग्जाम बोर्ड ऑफ बोर्ड के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जितना इंपॉर्टेंट है उसकी हम पूरी चर्चा करेंगे, डिटेल में चर्चा करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। ठीक है, तो आज हम लोग प्रायिकता में क्या क्या बात करेंगे, बेसिकली हमें पूरी चीजें देखनी है। तो हमारे पास दो एक्सरसाइजेस में 14.1 और 14.2, ठीक, दो एक्सरसाइज है, दोनों को डिटेल में देखेंगे, एक एक करके हम स्टार्ट करते हैं और बेसिक से ही चलेंगे, ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। जिसको आता है तो थोड़ा वो फास्ट मूव करके देख सकता है, जिसको नहीं भी आता है वो अपना डिटेल में पूरा लेक्चर देखे, पूरा चैप्टर उसका रिवाइज हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, चलो फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि probability होती क्या है। अगर हम प्रायिकता की बात करें तो प्रायिकता आखिर है क्या? अगर किसी, अगर जनरल भाषा में देखें कि प्रायिकता का मतलब क्या होता है, तो प्रायिकता का मतलब होता है किसी चीज के घटित होने की क्या संभावना है, किसी चीज के होने की क्या संभावना, किसी चीज मतलब कि कोई घटना। गणित की भाषा में बात करें, कोई चीज जो घटित हो रही है उसको हम घटना की तरह देखें। घटना मतलब कि इवेंट, कोई भी घटना हो सकती है, इस जीवन में अनंत प्रकार की घटनाएं होती हैं। तो किसी घटना की क्या हो, उसकी घटना के होने की क्या संभावना होती है, उसे ही हम प्रायिकता कहते हैं। कोई घटना हो रही है उसमें क्या क्या संभावना है, कितनी संभावना है, सीधी सी बात समझो। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, मतलब कि अगर आपकी बात करी जाए कि आप अगले पांच मिनट बाद आप क्या करने वाले हैं, वो भी एक घटना है। मतलब कि आप कल स्कूल जाने वाले हैं कि नहीं, कल पानी बरसेगा कि नहीं। जैसे मौसम विभाग भी जब पूर्वानुमान लगाता है, फॉरकास्टिंग करता है, तो यही तो बोलता है कि पचास परसेंट चांस है, चालीस परसेंट चांस है कि वो कल बारिश होगी या कल धूप निकलेगी, वो या सूर्य इतने टाइम चांस है कि इतने टाइम तक निकल आएगा, इतने बज के इतने मिनट पर निकल आएगा। तो ये क्या है, एक प्रकार की घटना ही तो है। घटना की हम क्या लगा रहे हैं, संभावना लगा रहे हैं कि कितने, मतलब ऐसा होने के कितने चांस है, क्या संभावना है उसकी। तो जनरल भाषा में इसकी अगर परिभाषा लिखी जाए तो ये लिखते हैं, क्या लिखेंगे, किसी घटना के होने की संभावना, किसी घटना के होने की संभावना को ही हम क्या बोलते हैं, संभावना को ही हम प्रायिकता बोलते हैं। सीधी सी बात समझो, कोई घटना हो रही है और घटनाएं अनंत प्रकार की होती हैं। घटना मतलब होता है इवेंट, उसकी संभावना कितनी, मतलब कितने परसेंट चांस है, कितना चांस है उसका होने की, वही सिंपल प्रायिकता होती है। कुछ भी ले सकते हो, अनंत प्रकार की घटनाएं हो सकती है, कुछ भी। कि शाम को आप क्या खाने वाले हैं, वो भी एक घटना है, क्या चांस है कि आप यही बनेगा आपके यहाँ, तो वो सब डिपेंड करेगा ना, वो सारी ये घटनाएं ही है और कुछ नहीं है। तो किसी घटना के होने की संभावना को ही हम प्रायिकता कहते हैं। आप लोगों ने एक पढ़ रखा है फार्मूला, नहीं पढ़ रखा है तो सिंपल सा एक ही फार्मूला है पूरी प्रायिकता में। प्रायिकता में केवल लिखा जाए तो मैक्सिमम जो हमारा पास पूरा एक फार्मूला जो अभी हमें क्लास टेंथ में पढ़ना है वो प्रायिकता इक्वल टू हम लिखते हैं अनुकूल परिणाम, अनुकूल परिणाम बटे का कुल परिणाम। यही एक फार्मूला है जिस पर आधारित हमें क्वेश्चंस करने हैं। ठीक, क्या है, अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। इसको कहीं कहीं अगर ऐसा लिखा मिले तो कंफ्यूज ना होना, पीई से दिखा देते हैं, इक्वल टू होता है एन ई बटे एन एस।
इसका मतलब क्या होता है, ये इस शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं इसी को। ई मतलब होता है घटना, मतलब इवेंट, ठीक है, तो इसलिए पी ई से ब्रैकेट में ई लिख देते हैं। पी ई का मतलब होता है कि probability, ई पी फॉर और ई फॉर इवेंट, मतलब किसी घटना के होने की क्या प्रायिकता, उसी को दर्शाता है ये। एन ई वही मतलब कि अनुकूल परिणाम, कि हमारे पास अनुकूल कितनी घटना है, हमारे पक्ष में कितनी घटना है। एन एस मतलब कि टोटल घटना है। एस मतलब होता है वैसे सैंपल स्पेस, आगे आप पढ़ेंगे अगली क्लास में, लेकिन अभी इतना याद रखो, एन एस मतलब होता है कि हमारे पास कुल परिणाम कितने हैं, और एन ई को हम बोलते हैं कि हमारे पास जो परिणाम है हमारे पक्ष में कितने, हमारे अनुकूल मतलब कितने परिणाम है, जो हमारे पक्ष में है वो अनुकूल परिणाम है, ठीक है। तो प्रायिकता इक्वल टू होता है अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम, यही एक फार्मूला याद रखो। आपको पता होगा कि संभावना जैसे हम बोलते हैं, संभावना का मतलब होता है कि चांस, मतलब कि जैसे कि फॉर एग्जांपल कि कितने परसेंट चांस है, मतलब हमारे कितने, हमारा ये कितने परसेंट चांस है कि हमारे, मतलब अगर हम कल स्कूल जाना है मान लो, तो कितने परसेंट चांस है, मतलब हम अस्सी परसेंट बोल रहे हैं कि नहीं हम स्कूल जाएंगे, बीस परसेंट चांस नहीं, तो ये हम हमेशा परसेंटेज में आइडिया लगाते हैं। तो ऐसे ही चांस जो होता है, प्रायिकता जो होती है वो बेसिकली जीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट के बीच लगाई जाती है। या तो हो सकता है कभी किसी चीज की प्रायिकता जीरो परसेंट हो, जीरो परसेंट मतलब उसकी संभावना हो ना होने, बिल्कुल ना हो, क्योंकि उसकी कोई संभावना ही नहीं है, ये घटित नहीं होगा। कोई घटना अगर एकदम घटित नहीं हो रही उसको जीरो परसेंट, और ये डेफिनेटली ऐसा है कि वो घटेगी ही, वो हंड्रेड परसेंट। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम ये बोल दें कि सूर्य कल पश्चिम की ओर से निकलेगा, तो ये तो घटेगा नहीं, सूर्य हमेशा पूर्व की ओर से निकलता है, तो उसकी घटना की अगर प्रायिकता बोले या संभावना बोले तो संभावना कितनी होगी, जीरो परसेंट। अगर हम यही बात बोल दें कि सूर्य पूर्व की तरफ से निकलेगा, ये बात हंड्रेड परसेंट सत्य है, तो उसकी प्रायिकता हमारे उसकी संभावना कितनी हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट। इसीलिए प्रायिकता को जो मान होता है, जैसे परसेंट में लिखा है तो इसको जीरो बटे सौ लिख सकते हो, और जैसे हंड्रेड परसेंट लिखा है इसको अगर बदलो तो हंड्रेड बटे सौ हो जाएगा। प्रतिशत को हमने अंक में बदलना है तो जीरो बटे सौ मतलब जीरो और हंड्रेड का बटे हंड्रेड मतलब कि एक। इसीलिए प्रायिकता का जो मान होता है आपको पता है कि, कि प्रायिकता का मान जो होता है वो जीरो से एक के बीच होता है। ये बात हम लोगों को पता है ना। प्रायिकता का मान क्या होता है, हमेशा जीरो से एक के बीच होता है। जीरो भी हो सकता है, एक भी हो सकता है। जैसे अनिश्चित घटनाएं जो होती है, जो कभी ऐसा होगा ही नहीं, उनके लिए जीरो, और जो निश्चित घटनाएं होती है उनके लिए एक। जैसे कि फॉर एग्जांपल जनरल भाषा में कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, ये संभव घटना है, मतलब निश्चित घटना है, ये तो होनी ही है कि पृथ्वी ही सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाएगी, इसलिए उसकी प्रायिकता एक है। अगर हम ये बोल दें कि सूर्य पृथ्वी की ओर चक्कर लगाएगा तो ये अनिश्चित घटना, मतलब कि बात गलत है, असत्य बात, ऐसा कभी नहीं होता है, तो उसकी प्रायिकता सिंपल जीरो है। तो जीरो और एक भी हो सकता है और उसके बीच की संभावना भी हो सकती है कि चालीस परसेंट है, पचास परसेंट है तो जीरो दशमलव पांच, साठ परसेंट है जीरो दशमलव छह, ऐसे अनंत तक की संख्याएं हो सकती है जीरो से एक के बीच में।
ये बेसिक सी बातें हो गई हमारे पास प्रायिकता के बारे में, ठीक। अब हमें क्या क्या पढ़ना है आगे, अब हम बात करेंगे सिर्फ घटनाओं के बारे में और उन घटनाओं से बनने वाले कुल परिणाम। पहले हम समझेंगे कि उससे कितने कुल परिणाम हो सकते हैं अगर कोई घटना घटित होती है। अब हमें कौन सी घटनाओं की बात करना, सूर्य पृथ्वी सब तो जनरल भाषा के हमने एग्जाम्पल दिए। अब हम जो घटनाएं यहां पर पढ़ेंगे जो हमें गणित के माध्यम में बहुत ज्यादा उपयोग में लेनी है, अब उसकी अगर बात करें तो सबसे ज्यादा घटनाओं की बात होगी जब कभी हम सिक्के को उछाल रहे होंगे, कभी एक सिक्के को उछाल रहे होंगे, कभी दो सिक्कों को उछाल रहे होंगे, कभी तीन सिक्कों को उछाल रहे होंगे, कभी हम कोई पासा फेंक रहे होंगे, लूडो का पासा देखा है, कभी पासा को फेंक रहे होंगे, कभी एक पासा फेंक रहे होंगे, कभी दो फेंक रहे होंगे, या किसी ताश की गड्डी से कोई पत्ता निकाल रहे होंगे, या कोई हमारे पास एक बॉक्स होगा या कोई थैला होगा, उससे हम डिफरेंट डिफरेंट कलर की बॉल्स होंगी, उसमें गेंदें होंगी, उनमें से कोई एक गेंद को निकाल रहे होंगे। तो ये जब इनकी बात करेंगे उन पर आधारित हमारे पास क्वेश्चंस बनते, उन घटनाओं में कुल संभवित परिणाम कितने हो सकते हैं, कुल परिणाम कितने हो सकते हैं, उनकी अब हम चर्चा स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इसी फॉर्मूले से अब हमें प्रायिकता निकालनी है। ठीक है, इतनी बात क्लियर है बेसिक बेसिक सी। अब चलते हैं आगे घटनाओं के बारे में। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम जब कभी एक सिक्का अगर उछाला जाता है तो उसमें क्या-क्या संभव परिणाम होंगे, कुल परिणाम कितने होंगे, फिर हम उसकी प्रायिकता की बात बाद में करेंगे। प्रायिकता तो हम निकाल ही लेंगे, तो फार्मूला ही। पहले हमें ये तो पता हो कि कुल परिणाम कितने होंगे। कोई घटना अगर घटित हो रही है, अगर हमने सिक्का उछाला है तो क्या-क्या संभव परिणाम होंगे, क्या-क्या रिजल्ट आने वाले हैं उसके, क्या-क्या आउटकम्स आने वाले हैं, उन्हीं के पहले हम बात कर लेते हैं। अगर कोई एक सिक्का उछाला जाएगा, फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे पास कोई एक सिक्का है, मान लो एक का या दो का, जैसे दस का बना है, तो या तो ऐसे उछालोगे या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा। हेड मतलब होता है चित्त या होता है पट, तो या तो चित्त आएगा या तो पट आएगा। सिंपल दो ही संभावनाएं बनती हैं जब एक सिक्का उछाला जाता है। सर या तो हमारे पास चित्त आता है या हमारे पास पट आता है, यही दो संभावनाएं बनती हैं। चित्त को हम बोलते हैं हेड, ठीक, पट को हम बोलते हैं टेल, ठीक। तभी आप देखोगे कि चित्त को होता है मैक्सिमम एच से दर्शाया जाता है और टेल को जो होता है वो कैपिटल टी से दर्शाया जाता है। तो उसी से दर्शाएंगे यहां पर भी कि चित्त को एच से और पट को टी से। तो जब एक सिक्का उछाला जाएगा, सबसे सिंपल कॉन्सेप्ट, अगर हमने कोई एक सिक्का उछाला है तो या तो उस पर सर चित्त आ रहा होगा या पट आ रहा होगा, कोई और तीसरी संभावना तो नहीं किसी के दिमाग में आ रही, या तो उस पर चित्त आएगा या तो पट आएगा, और इसके अलावा तीसरी कोई संभावना नहीं होती है। अब इस पर क्वेश्चन कैसा बनता है, एक ही क्वेश्चन बनता है, दो टाइप से पूछ सकता है कि सर उसकी प्रायिकता बताइए। मान लो एक सिक्का उछाला जाता है तो उस पर पट आने की प्रायिकता, पट मतलब कि टेल आने की प्रायिकता, तो कुल परिणाम इसमें कितने बनेंगे, या तो चित्त आएगा या तो पट आएगा। कुल परिणाम बटे में कितना होगा, दो, अनुकूल परिणाम, कुल परिणाम दो, अनुकूल परिणाम हमें क्या चाहिए, टेल, तो टेल या तो एक ही बार आएगा, हमने उछाला, या तो टेल आएगा या तो हेड, तो एक बार आ गया हमारे पास टेल। ऐसे ही अगर हेड आने की प्रायिकता बोले तो वो भी क्या होगी, एक बटे दो। तो यही दो इस पर क्वेश्चन बनते हैं कि चित आने की प्रायिकता भी एक बटे दो होती है और टेल आने की प्रायिकता भी एक बटे दो होती है, क्योंकि हेड भी हमारे पास देखे, अगर टोटल परिणाम देखे तो हेड या टेल में कोई एक ही आएगा तो वो हमारे पास एक, और टोटल परिणाम हेड या टेल दोनों में से कोई भी एक ले सकते हैं तो दो टोटल परिणाम हो गए, तो एक बटे दो, एक बटे दो इनकी प्रायिकताएं हो जाती है। क्लियर बात सभी को? अब सेम इसी कॉन्सेप्ट पर अगर दो सिक्के उछाले जाते हैं, इनकी बात करते हैं, एक सिक्का तो हम उछाल लिए, अब हमने क्या किया, मान लो दो सिक्के लिए, एक का सिक्का था, एक दो का सिक्का था, तो उनको हमने ऐसे उछाल दिया। या तो ये हो सकता है कि दो अलग अलग सिक्के एक साथ उछाल दिए, या हो सकता है एक सिक्के को हमने दो बार उछाल दिया। दोनों बातों का मतलब सेम है, ठीक है, कंफ्यूज ना होना कि आपके पास एक सिक्का था उसको एक बार उछाला फिर दोबारा उछाल दिया तो दो बार उछल गया, या फिर दो सिक्के थे उनको दोनों को लेके एक साथ एक बार में उछाल दिया। तो दोनों बातों का मतलब एक ही है कि दो सिक्के जब हमारे पास उछाले जाते हैं तो क्या संभव परिणाम होंगे। तो जब दो सिक्के हमारे पास उछाले जाएंगे तो क्या क्या परिणाम हो सकते हैं, यहां से परिणाम बनेंगे सर, या तो दोनों पर हमारे पास क्या आ जाए, दोनों पर हेड आ जाए, या एक पर हेड आ जाए एक पर टेल आ जाए, या पहले वाले पर टेल आ गया दूसरे वाले पर हेड आ जाए, या दोनों पर टेल आ जाए। यही तो बनेंगे चार। इसके अलावा तो नहीं किसी के दिमाग में आ रहा कि सर ये भी हो सकता है, ऐसा ही तो होगा। मान लो तुमने एक सिक्का पहले एक वाला उछाला उस पर हेड आ गया, ठीक, दूसरा उछाला उस पर भी हेड आ गया, ठीक, हेड हेड हो गया। इसको उछाला पहले हेड आया, इसको उछाला इस पर टेल आया तो हेड और टेल, इसको उछाला टेल आया, इसको उछाला हेड आया तो टेल और हेड, या हो सकता है दोनों पर टेल आ जाए तो दोनों पर टेल। इसके अलावा और कोई परिणाम तो नहीं किसी के दिमाग में आ रहा है। तो जब दो सिक्के उछाले जाते हैं तो कितने परिणाम बनते हैं, चार। वैसे भी जब सिक्के उछालने की बात आती है तो कुल परिणाम जो हम लिखते हैं वो दो की पावर एन से लिखते हैं। अब ये दो बार उछाला गया है तो दो की पावर दो हो जाएगा एन की जगह, तो कितना हो जाएगा चार। कुल परिणाम कितने बन जाएंगे, चार। दो की पावर एन से हम लिखते हैं जब भी सिक्के उछालने के परिणाम की बात आती है। इन चार चार परिणामों के अलावा अलावा कोई और अन्य संभावना नहीं बनेगी, यही चार संभावनाएं बनेंगी जब दो सिक्कों को उछाला जाता है। या तो दोनों पर हेड होगा, या हेड और टेल, टेल और हेड, या दोनों पर टेल होगा। अब इस पे क्वेश्चन कैसा बनता है, क्वेश्चन की अगर हम बात करें, मान लो हमने एक क्वेश्चन लिया अपने मन से कि प्रायिकता ज्ञात करो चित आने की। मैं लिख दूं कि चित आने की आप प्रायिकता ज्ञात करो। अगर आपने दो सिक्के उछाले हैं तो चित आने की प्रायिकता ज्ञात करो, तो कुल परिणाम तो चार ही रहेंगे। देखो बटे में तो चार ही रहेगा, क्यों? क्योंकि सर कुल परिणाम जो है एक दो तीन चार है, तो चार ही रहेंगे। अब इसने कहा कि कितने चित आने की, मान लो दो चित हमने बोले कि दो चित आने की प्रायिकता कितनी है, तो दो चित कहां पे आ रहे हैं, यही तो आ रहे हैं दो चित। यहां पर एक चित है, यहां पर एक चित है, यहां पर तो एक भी नहीं है, तो दो चित आने की प्रायिकता कितनी हो जाएगी, एक बटे चार, क्योंकि एक ही जगह सिर्फ आ रहा है दोनों चित, तो दो चित आने की प्रायिकता एक बटे चार। अगर इसी में लिख दूं एक चित आने की प्रायिकता, तो एक चित कहां पर आ रहा है, एक चित सर एक यहां पर आ रहा है, एक यहां पर आ रहा है, तो इसकी देखो कुल परिणाम तो चार ही रहेंगे, लेकिन एक चित्त बोल दिया तो एक चित्त तो एक यहां पर है, एक यहां पर, तो सिंपल क्या हो जाएगी दो बटे चार, मतलब कि एक बटे दो। तो अगर एक चित आने की प्रायिकता पूछेंगे तो दो बटे चार हो जाएगी, क्योंकि दो जगह सर अनुकूल परिणाम है, कुल परिणाम चार रहेंगे तो वो एक बटे दो हो जाएगी। इस पर और भी क्वेश्चन लगाएंगे अभी, और जो अच्छे क्वेश्चन बनते हैं, एक क्वेश्चन और बहुत अच्छा बनता है इस पे, ये तो दूसरा हो गया। मान लो हमें लिखना है कम से कम दो, कम से कम एक, कम से कम एक पट आने की प्रायिकता, कम से कम एक पट। तो कम से कम अगर एक पट आने की प्रायिकता इसमें पूछ दे तुमसे तो कैसे निकालोगे? देखो पहले बात समझो, अनुकूल परिणाम तुम्हारे पास चार ही रहेंगे तो बटे में चार लिख लो, उसको छोड़ दो। ए कुल परिणाम तो चार रहेंगे, उनको चार लिख लो। अनुकूल परिणाम में कौन से होंगे जो हमें चाहिए, कम से कम एक पट हमें चाहिए। देखो एक पट कहां दिख रहा है, एक पट कम से कम एक पट तो होना चाहिए, दोनों भी पट हो सकते हैं लेकिन कम से कम एक पट तो होना ही चाहिए। एक यहां पर है एक पट, एक यहां पर है, ठीक, ये पट है, ये भी पट है। पट मतलब कि टेल, पट का मतलब समझ रहे हो ना, पट मतलब टेल है यार, ये कंफ्यूज ना होना, कभी कभी बच्चे कंफ्यूज होते हैं सर पट क्या है। चित मतलब कि हेड, मैं लिख चुका हूं पीछे, इसको एक बार याद कर लो कि जब भी हेड लिखा जाएगा मतलब एच लिखा जाएगा वो चित है, टेल मतलब कि पट। कहा था कम से कम एक पट, देखो एक पट यहां पर है, एक यहां पर है, और यहां पर भी दो पट है, तो कम से कम वाला केस चाहिए, तो एक ये, एक ये और एक ये, तो तीन हमारे पास अनुकूल परिणाम हो जाएंगे, तो तीन बटे चार हो जाएगा। कम से कम एक तो चाहिए ही था, तो इसलिए इसमें भी एक था, इसमें एक, इसमें तो दो आ गए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कम से कम का केस लिखा था, ज्यादा से ज्यादा कितने भी हो सकते हैं, तो दो ही होंगे ज्यादा से ज्यादा, तो ये दो तो काउंट होंगे, एक ये भी काउंट होगा, तो तीन बटे चार इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। ठीक है, और भी अभी क्वेश्चन लगाएंगे, जब क्वेश्चन आएंगे, अभी तो मैंने फॉर एग्जाम्पल अपने मन से क्वेश्चन ले लिए कुछ। अब अगर इसी प्रकार इन्हीं घटनाओं की पहले बात कर लेते हैं, फिर इन पर क्वेश्चंस लगाएंगे। दो सिक्के उछल गए, अब तीन सिक्के उछालने का केस देखते हैं। अभी मैंने फार्मूला बताया कि अगर सिक्का उछाला जाता है तो दो की पावर एन का केस बनता है, और यहां पर कितने बार उछाला जा रहा है, तीन बार। जब तीन सिक्के उछाले जाएंगे तो दो की घात तीन, तो दो की घात तीन मतलब कि टोटल परिणाम कितने बनेंगे, आठ। आठ परिणाम बनेंगे। चार लिखना तो सही आसान था सर, लिख लिए, head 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 tail tail head tail tail. आठ कैसे लिखेंगे, शॉर्ट ट्रिक में कैसे लिखोगे, मैं एक बार लिख के दिखाता हूं। आप पहले चार बार ऐसे हेड लिखोगे, फिर चार बार टेल, ठीक, चार बार हेड फिर चार बार टेल, फिर दो बार हेड दो बार टेल, दो बार हेड दो बार टेल, ठीक, फिर आप एक बार हेड एक बार टेल, एक बार हेड एक बार टेल, एक बार हेड एक बार टेल, एक बार हेड एक बार टेल। ये टोटल आठ परिणाम बनेंगे जो हमारे पास तीन सिक्कों को उछाला जाता है। ये आठ परिणाम बनेंगे। चार बार इधर हेड, चार बार इधर टेल, दो बार हेड, दो बार टेल, दो बार हेड, दो बार tail, head tail head tail head tail head tail. ऐसे ही आप आराम से याद करने की छोटी सी ट्रिक है, ऐसे याद रख सकते हो, क्योंकि आठ केस बनने हो सकता है कंफ्यूज हो जाओ, तो इस ट्रिक से अगर याद रखोगे तो आराम से याद रहेगा, ठीक है। क्योंकि तीन सिक्कों तक का केस का क्वेश्चन आ सकता है, आराम से एग्जाम में पूछा भी जाता है, तो आप ऐसे बना लोगे तो आपको सब स्पष्ट दिख रहा होगा, क्योंकि अनुकूल परिणाम देखने के लिए हमें टोटल परिणाम में से ही अनुकूल परिणाम निकालते हैं, टोटल परिणाम होंगे तो हम ढूंढ लेंगे। अब इसमें अगर क्वेश्चन कह दे तुम्हारे पास कि एक प्रायिकता ज्ञात करो, इसमें मान लो तुमसे कह दे दो चित आने की प्रायिकता ज्ञात करो, दो चित, तो दो चित्त तुम्हें कहां कहां दिख रहे हैं, देखो दो चित्त कहां कहां पे दिख रहे हैं, टोटल तो इसमें आठ ही होगा, मतलब कुल परिणाम बटे में आठ आएगा। हमें दो चित्त वाले और चाहिए, अनुकूल परिणाम और चाहिए, तो दो चित्त हमारे पास कहां कहां दिख रहे हैं, एक यहां पर दिख रहा है, एक यहां पर, एक दो यहां पर, एक दो यहां पर, दो हो गए, फिर यहां पर तीन, बस तीन, तीन ही जगह मिलेंगे, तो तीन बटे आठ इसकी क्या हो जाएगी प्रायिकता। अगर इसी में क्वेश्चन पूछ दे तुमसे एक पट आने की प्रायिकता, एक पट कहां कहां दिख रहा है, एक पट देखो कहां कहां दिख रहा है, एक तो यहां पे दिख रहा है एक पट, एक यहां पर, एक यहां पे, तो दो हो गए, एक दो, एक यहां पे तीन, बस तीन बटे आठ हो जाएगा। समझे बात? बात समझ में आई कि कैसे निकालना है। अच्छा क्वेश्चन जो बनेगा वो इस प्रकार का कि प्रायिकता कम से कम, जो कम से कम वाले केस होते हैं वो अच्छे क्वेश्चन बनते हैं, कम से कम एक चित आने की प्रायिकता, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन, कम से कम एक चित्त। अनुकूल परिणाम अभी ए, कुल परिणाम तो अभी भी आठ रहेंगे, अब कम से कम एक चित्त हमें देखना है, मतलब कम से कम एक चित्त तो होना ही चाहिए, दो भी हो सकते हैं तीन भी, लेकिन एक से कम नहीं होना चाहिए। तो कौन कौन से होगा, एक चित्त हमें कम से कम एक चित्त चाहिए, तो एक चित्त हमें कहां कहां दिख रहा है, देखो एक तो यहां पर दिख रहा है, एक यहां पर दिख रहा है, यहां पर दो है, ये भी आ जाएगा क्योंकि कम से कम की बात की, ज्यादा से ज्यादा दो या तीन भी हो सकते हैं, तो एक दो तीन, एक यहां पर भी आ गया, यहां पर भी दो है ये भी ले लेंगे, यहां पर दो है ये भी ले लेंगे, यहां पर तीन है ये भी ले लेंगे। सिर्फ तीनों हेड वाला केस छोड़ के, जहां पर एक भी चित्त नहीं है वो वाला केस छोड़ के बाकी ये सातों आ जाएंगे, एक दो तीन चार पांच छह सात, क्योंकि सभी में कहीं ना कहीं एक चित्त तो है ही। देखो यहां पर भी एक चित्त है, यहां पर भी एक चित्त है, यहां पर भी, यहां पर तो दो चित्त हो गए, ठीक है, सॉरी चित्त की बात हो रही है, मैं पट्ट का केस बता रहा हूं, ये मतलब मैं जो बोल रहा था ये पट्ट की बात हो गई क्योंकि मैं टेल ढूंढना था, मैं खुद कंफ्यूज हूं। देखो चित्त मतलब कि हेड, मैं लिख दूं खुद ने, मैं खुद कंफ्यूज था, पट मतलब कि टेल, बात समझो।
अब हमें क्या चाहिए, कम से कम एक चित्त चाहिए। तो कम से कम एक चित्त देखो तुम्हें यहां पर दिख रहा है ये एच, एक यहां पर दिख रहा है दो, दो यहां पर है कोई दिक्कत नहीं, दो आ सकते हैं, यहां पर एक, यहां पर दो है कोई दिक्कत नहीं, यहां पर भी आ दो आ सकते हैं, तीन वाला भी आ सकते हैं। इसमें कौन सा तीनों टेल वाला जो है, तीनों पट वाला केस छोड़ के बाकी सारे आ सकते हैं, क्योंकि कम से कम सभी में एक चित्त तो है, दो है, कहीं पे एक है, कहीं पे तीनों है, वो हो सकते हैं। तो ये सात बटे आठ हो जाएगी। इसी प्रकार अगर कम से कम एक पट कह दे तो भी प्रायिकता सात बटे आठ होगी, क्योंकि तब तीनों हेड वाला केस छूट जाएगा, बाकी नीचे के सारे आ जाएंगे। ठीक है, बात क्लियर। अब इस पर एक दो एक्सरसाइज के क्वेश्चन लगाते हैं। ये तो मैंने खुद से डिजाइन हुए किए हुए क्वेश्चन है कि जो अपने मन से बना सकते हैं, वो मैंने सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पर बता दिए ताकि अच्छे से आपको क्लियर हो जाए कि क्वेश्चन बनने कैसे वाले हैं। ठीक है, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, ये बात तो समझ में आ रही ना। ये अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम, मैं फार्मूला नहीं लिख रहा हूं, फार्मूला आपको हर क्वेश्चन में लिखना है कि अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम, फिर आप अगली स्टेप में तीन बटे आठ लिखोगे जब भी क्वेश्चन आएगा। डायरेक्ट ना लिखना, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं क्योंकि आपका शॉर्ट में रिवीजन हो जाए ताकि पूरा। अब चलते हैं आगे, इस पर क्वेश्चंस की बात करते हैं। उदाहरण नंबर नवा दिया गया है, इस पर क्वेश्चन देखो कैसा दिया गया है। कह रहा हरप्रीत दो भिन्न भिन्न सिक्कों को एक साथ उछालती है। ठीक, दो भिन्न भिन्न हरप्रीत के पास सिक्के हैं, एक साथ उछालती। मान लीजिए एक सिक्का एक का है और दूसरा दो का सिक्का, एक उसके पास एक का सिक्का था, एक दो का, और दोनों को एक साथ वह उछालती है। प्रायिकता हमें ज्ञात करनी है कि वह कम से कम एक चित्त प्राप्त करेगी। पहली बात तो समझो, जब भी क्वेश्चन तुम्हारे पास आएगा तुम स्टार्ट कैसे करोगे। उसने क्या लिया, हरप्रीत ने दो भिन्न भिन्न सिक्कों को उछाला है। तो जब दो सिक्के उछाले हैं तो सबसे पहले उसके टोटल केस लिख लो, जो मैंने ये अभी बताया कि जब भी आप क्वेश्चन आएगा सबसे पहले उसके कुल परिणाम लिख लोगे, क्या क्या संभावनाएं हो सकती, फिर उसमें से अनुकूल परिणाम छांट लेंगे। लेकिन कुल परिणाम पहले लिख लो, सोचो नहीं, उनको लिख लो क्या क्या होगी। दो सिक्के उछाले हैं तो, तो सर दो सिक्के उछाले हैं तो या तो दोनों हेड होंगे, या हेड टेल होगा, या टेल हेड होगा, या टेल टेल होगा, यही चार परिणाम बनेंगे। ठीक, ये चार परिणाम बनेंगे। ठीक, क्योंकि दो सिक्के उछाले गए, आपको पता है दो की पावर दो मतलब कि चार परिणाम बनेंगे। ये चार परिणाम हमने लिख लिए। अब आगे की बात समझो, इसकी प्रायिकता हमें ज्ञात करनी कि वह कम से कम एक चित्त प्राप्त करती हो। हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है पी कम से कम एक चित्त, कम से कम एक चित्त उसके पास आना चाहिए। टोटल परिणाम कितने हैं सर? हम अब फार्मूला देखो सभी में लिखोगे, मैं इधर लिख देता हूं एक बार फार्मूला, सारे क्वेश्चन में तुम लिखोगे। पहले आप लिखोगे प्रायिकता बराबर कुल परिणाम बटे में है जो, और अंश में होता है अनुकूल परिणाम। फार्मूला सभी में लिखोगे, मैं बार बार लिख दे रहा हूं, लेकिन मैं नहीं लिखूं तो उसके लिए कंफ्यूज ना होना। ठीक, फार्मूला लिखोगे आप, प्रायिकता इक्वल टू अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। अब आपको पता है कि कम से कम एक चित्त तो उसे चाहिए, कहां कहां पर है टोटल तो देखो चार होंगे, वो बात हमें पता है। टोटल कितने होंगे? चार, टोटल चार। एक चित्त देखो यहां पर तो दोनों चित्त है, यहां पर एक चित्त है, यहां पर एक चित्त है, यहां पर एक भी नहीं, कोई दिक्कत नहीं। हमें कम से कम एक चाहिए तो एक यहां पर, एक यहां पर, यहां पे दोनों भी हो सकते हैं। तो तीन बटे चार इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर।
आपको अभी बताया कि कम से कम की जो बात आएगी, अच्छा क्वेश्चन बनता है हमेशा कम से कम से, कि वो तो लेना ही है जिसमें एक हो, दोनों वाला भी हो सकता है कि कम से कम एक हो। बात समझ रहे हो ना, एक बार खुद से बोल के सोचना कि कम से कम एक तो होना ही चाहिए, दो या तीन ज्यादा हो जाए उसकी कोई दिक्कत नहीं, कम से कम एक तो हो यार। तो तीन बटे चार इज द राइट आंसर। ठीक है, चले आगे। नवा के बाद पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है निम्नलिखित में कौन से तर्क सत्य हैं और कौन से तर्क असत्य हैं, सकारण उत्तर दीजिए, कारण सहित मतलब उत्तर दीजिए। पहला पार्ट इसमें कह रहा है, पहला पार्ट इसने क्या कहा, पहले पार्ट में इसने कहा कि यदि दो सिक्कों को एक साथ उछाला जाता है, ठीक, अब देखो दो सिक्कों को एक साथ इसने फिर उछाला, अगर दो सिक्के उछाले गए, मैं पहला पार्ट लिख रहा हूं, तो टोटल परिणाम वही चार बनेंगे, head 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 tail tail head tail tail, यही चार परिणाम बनेंगे। ये तो आ गया होगा दिमाग में। अब आगे करो तो इसके तीन संभावित परिणाम, क्या क्या संभावित परिणाम बोला है, कह रहा है दो चित्त या दो पट या प्रत्येक एक बार है, अतः इन प्रत्येक परिणाम की प्रायिकता एक बटे तीन है। इसने कहा कि इसमें तीन संभावित परिणाम बता रहा है कि दो चित्त या दो पट। अगर हम दो चित्त आने की प्रायिकता निकालें, पहले अलग अलग प्रायिकता ही निकाल लो, क्योंकि सबकी बात ही वही कर रहा है, सबकी प्रायिकता उसने एक बटे तीन दी है। कह रहा है ये बात सत्य है कि नहीं, ये हमें बताना है कि दो चित्त आएंगे तो भी प्रायिकता एक बटे तीन होना चाहिए, दो पट हो तो भी प्रायिकता एक बटे तीन है, प्रत्येक एक बार है, प्रत्येक एक बार का मतलब या एक बार हेड है या एक बार टेल है, तो उस प्रत्येक की प्रायिकता एक बटे तीन है। ये हमें यहां पर ये बात सत्य है या कथन या असत्य ये बताना है। तो हम देखते हैं क्या आएगी, हम पहले निकाल के देखते हैं। अगर दो चित्त की बात करें तो क्या कह रहा है, दो चित्त, मैंने लिखा दो चित्त, तो दो चित्त आने की प्रायिकता क्या होगी, कुल परिणाम तो हमारे पास चार होंगे, दो चित्त, दो चित्त तो केवल एक ही जगह मिलेगा ना, तो एक बटे चार आएगी, एक बटे चार आएगी ना। इसने बोला दो चित्त, तो दो चित्त आने की प्रायिकता, दो चित्त एक ही जगह है, यहां पर एक चित्त है, यहां पर एक चित्त है, यहां पर एक भी नहीं, तो दो चित्त केवल एक जगह है, तो एक बटे चार आएगी। इसी प्रकार दो पट्ट की बात करें तो दो पट्ट आने की प्रायिकता भी एक बटे चार होगी, क्योंकि कुल परिणाम तो चार है और दो पट्ट केवल एक जगह आएगा तो एक बटे चार आएगी। बात तो इसकी असत्य है, सीधी सी बात यही है। एक और ये भी बचा, ये भी निकाल लेते, या प्रत्येक बार एक, या प्रत्येक एक बार हो, प्रत्येक एक बार, प्रत्येक एक बार, प्रत्येक एक बार का मतलब समझ रहे हो कि इनमें से हेड या टेल केवल एक बार हो। हेड यहां पर एक बार है, टेल भी एक बार है, तो एक तो ये हो गया, टोटल परिणाम तो हमारे पास चार ही रहेंगे। यहां पर एक हेड है, यहां पर भी एक हेड है, तो दो ये हो गए, यहां पर भी एक टेल है, यहां पर भी एक टेल है। बात समझो क्या कहना चाह रही है, इस तीसरे में कंफ्यूज ना होना। कह रहा प्रत्येक एक बार, या तो एक बार हेड हो या एक बार टेल हो, लेकिन एक बार होना चाहिए। यहां पर दो बार हेड है, ये नहीं लेंगे, यहां पर दो बार टेल है, नहीं लेंगे, एक बार हेड है, एक बार हेड है, एक बार टेल है, एक बार टेल है, तो यही लेंगे केवल दो केस। तो दो बटे चार मतलब कि एक बटे दो। तो पहला वाला कथन असत्य है ना, इसने बोला कि सभी की प्रायिकता कितनी आ रही है, एक बटे तीन, हमारी एक बटे चार आई, एक बटे चार आई, लास्ट वाले की एक बटे दो आई। कथन असत्य है।
फॉल्स है भाई। ठीक, कारण तुमने क्या, ये कारण है तुम्हारे सामने, ये स्पष्ट है, तुम सभी की प्रायिकताएं निकाल के लिखोगे और कारण लिख दोगे कि यह सत्य है। ठीक, दूसरा क्वेश्चन इसका, पहला क्वेश्चन क्लियर ना सभी को, अच्छा क्वेश्चन था। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है यदि एक पासे को, पासे की बात आ गई, इसको आगे पासा पहले समझ लेते हैं, इसको भी रुक के करेंगे, पहले पासा के बारे में जान लेते हैं कि पासा कैसे काम करता है हमारा। पासे की बात कर लेते हैं पहले। पासा मतलब यह है कि वही सबने पासा देख रखा है ना कि लूडो का जो हमारे पास पासा होता है, सबने छह फलक होते हैं कि एक लिखा होता है, फिर दो लिखा होता है, तीन लिखा होता है, चार, पांच, छह, मतलब कि इसमें कुल हमारे पास संभावित परिणाम कितने बनते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, यही बनेंगे ना। एक से छह तक की कोई भी संख्या आ सकती है जब पासा फेंकोगे, कभी पाव आ रहा होगा, कभी दो आएगा, कभी तीन आएगा, चार आएगा, पांच आएगा, छह आएगा। तो वो पासे सबने लूडो खोल रखा होगा, सांप सीढ़ी और वो सब चीजें, एक से छह तक की संख्याएं प्राप्त होती है, सबको पता है। ठीक, पहला केस तो एकदम सिंपल है, एक से छह तक की संख्याएं प्राप्त होती हैं। अब अगर कोई प्रायिकता तुमसे पूछता है, मान लो पूछ दे कि चार आने की प्रायिकता, पासा आपने फेंका और चार आने की प्रायिकता क्या है, तो कुल परिणाम तो आपके पास पता है छह, अनुकूल परिणाम क्या है, एक ही होगा, क्योंकि एक पासा फेंका गया तो कुल चार आना है, तो चार आने की प्रायिकता केवल एक होगी। पासा फेंका चार आ गया एक बार में, तो एक बटे छह, सिंपल। तो चार आने की प्रायिकता ऐसे एक बटे छह हो गई, छह क्या है, कुल परिणाम। अब यहां पर क्या लिख दो, दो से अधिक अंक प्राप्त होने की, अधिक अंक प्राप्त होने की प्रायिकता। समझ रहे हैं ना बात, क्या हमने पूछा, प्रायिकता हमें ज्ञात करनी है दो से अधिक अंक प्राप्त होने की। दो से अधिक मतलब पासा फेंका और उस पर जो अंक आया वो दो से अधिक था, दो से बड़ा था। दो से बड़ा कौन कौन से अंक आ सकते हैं, या तो तीन आ सकता है, या चार आ सकता है, या पांच आ सकता है, या छह आ सकता है। टोटल केस हमारे पास कितने हैं, छह ही रहेंगे, एक से छह तक। ठीक, लेकिन इसने कहा कि दो से अधिक अंक, दो से अधिक अंक मतलब है दो से बड़ा, तो दो से बड़ा अंक कहां कहां मिलेगा, या तो तीन या चार या पांच या छह। तो टोटल हमारे पास कितना हो जाएगा, चार बटे छह, मतलब कि दो दूना चार, दो बटे तीन इज द राइट आंसर. ठीक है, बात समझ में आई। तो एक पासा जब फेंका जाएगा तो आसान क्वेश्चन बनता है, दो से अधिक अंक हमने बोल दिया प्राप्त होने की प्रायिकता, तो दो से अधिक कितने अंक हो सकते थे, या तो तीन आ जाए, चार आ जाए, पांच आ जाए, छह, तो चार कुल अनुकूल परिणाम थे, टोटल परिणाम छह थे, वो बटे में छह रहेगा, तो चार बटे छह मतलब कि दो बटे तीन हो जाता है। ठीक, और जब भी हम पासा फेंकते हैं तो सिक्स की पावर एन परिणाम बनते हैं। जैसे वहां पर दो की पावर एन थे क्योंकि हेड आता था या टेन, तो इसलिए दो की पावर एन। यहां पर एक से छह तक का बनता है तो छह की पावर एन। ठीक, अब एक बार फेंका गया है तो छह की घात एक, मतलब कि टोटल परिणाम कितने बनेंगे, छह, इसलिए टोटल छह परिणाम बने। अब इस पर एक क्वेश्चन था पीछे, वो कर लेते हैं। देखो सेकंड पार्ट इसका पासे पर ही था।
क्या कह रहा है सेकंड पार्ट में? सेकंड पार्ट में कह रहा है यदि एक पासे को फेंका जाता है, ठीक, एक पासे को फेंका जाएगा तो पहले कुल संभावित परिणाम क्या क्या बनेगा, एक दो तीन चार पांच छह, यही एक से छह तक की संख्याएं प्राप्त होंगी। कह रहा है तो दो संभावित परिणाम, एक विषम या एक सम संख्या है, अतः विषम संख्या ज्ञात करने की प्रायिकता एक बटे दो। अच्छा, विषम संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता एक बटे दो है, ठीक। अगर हम विषम, इसमें लिखो, इसमें देखो पहले सम संख्याएं कौन सी है, सम संख्याएं कौन सी है सर, सम दो और चार और छह, दो कॉमा चार कॉमा छह। और विषम कौन सी है सर, विषम है हमारे पास एक तीन पांच, एक तीन पांच। तो अगर आपसे प्रायिकता पूछे पी विषम, कि विषम आने की प्रायिकता क्या है, टोटल परिणाम कितने हैं छह, क्योंकि नीचे कुल परिणाम रहना ही है, अनुकूल परिणाम की हम बात कर लेते हैं। हमें क्या चाहिए विषम, अनुकूल परिणाम कहां से देखोगे, यहां से। हमें क्या चाहिए विषम, तो विषम कितनी है एक दो तीन, तो तीन बटे छह मतलब कि कितना आ जाएगा एक बटे दो। ऐसे ही आपसे अगर पूछ देता कि पी सम, तो भी सम कितना हो जाता, कुल परिणाम तो छह है, सम दो चार छह मतलब कि तीन, ये भी एक बटे दो हो जाती। तो सम आने की प्रायिकता भी एक बटे दो है, विषम आने की भी प्रायिकता एक बटे दो है। इसने विषम की पूछी, विषम ज्ञात करने एक बटे दो है, बात सत्य कह रहा है, ये कथन सत्य है, ये बात हमें सत्य यहां पर स्पष्ट दिख रही है। समझ गए बात को कि अगर पासा फेंकेंगे तो एक से छह तक के अंक प्राप्त होंगे। अगर सम की बात कर रहा है तो दो चार छह, विषम की एक तीन पांच, पी विषम हो गया तीन बटे छह, सम हो गया अभी तीन बटे छह, दोनों की बात एक बटे, क्योंकि तीन सम होती संख्या तीन विषम होती, सीधी सी बात। यहां तक पहले बताओ सबको बात क्लियर है, किसी को कोई डाउट या कोई समस्या तो नहीं है भाई? पासे की अब हम बात कर रहे हैं, अभी आगे चलते हैं। अभी तो एक पासा फेंका था, इस पे अच्छा केस जो बनेगा, बस इसमें सिक्के पे तीन ही का पूछेगा, तीन से बड़ा नहीं पूछेगा। पासे में सिंपल पूछेगा दो पासों तक का, कि दो पासे फेंके जाते हैं। दो पासे अगर फेंकेगा, सीधी बात समझो, अभी हमने देखा सिक्स की पावर एन होता है, एन इस बार कितना है दो बार, दो बार फेंका गया तो कितने केस बनेंगे, छत्तीस केस बनेंगे। मैं छत्तीस केस पूरे लिख के दिखाता हूं, सिंपल से केस बनते हैं, आपको भी याद होने चाहिए कि कैसे लिखने हैं, क्योंकि एग्जाम में अगर आता है तो आप छत्तीसों केस लिखने पड़ेंगे, ठीक है। कैसे लिखोगे मैं देखो स्पष्ट बताता हूं। या ऐसा हो सकता है दो पासे थे तुम्हारे पास, ठीक, दो पासे तुमने ऐसे फेंका, एक पे हो सकता पाव आ जाए, एक पे हो सकता चार आ जाए, एक और चार का एक कॉम्बिनेशन बन जाएगा। फिर दोबारा तुमने ऐसे फेंका, एक पे हो सकता चार आ गया, इस पे तीन आ गया, तो चार और तीन का एक कॉम्बिनेशन बन सकता है। ऐसे टोटल छत्तीस कॉम्बिनेशन बनेंगे। कैसे कैसे आपने फेंका, पहले पर भी पाव आ गया, दूसरे पर भी पाव आ गया, तो पहला कॉम्बिनेशन एक कॉमा एक, दूसरा हो सकता पहले पर एक आए दूसरे पर दो आ जाए, तीसरा एक आया फिर दूसरे पर तीन आ गया, इस पर तो एक ही रहा, दूसरे पर चार हो गया, एक और पांच, एक और छह, ठीक। ऐसे ही पहले पा, पासे पर तुम्हारे पास दो आया, दूसरे पर एक आ गया, दो दो, दो तीन, दो चार, दो पांच, दो छह, ऐसे ही तीन, तीन एक, तीन दो, तीन तीन, तीन चार, तीन पाँच, तीन छः, चार एक, चार दो, चार तीन, चार चार, चार पाँच, चार छः, पाँच एक, पाँच दो, पाँच तीन, पाँच चार, पाँच छः, पाँच, अरे पाँच पाँच कहाँ गया, पाँच छः। ऐसे ही छः के साथ छः एक, छः दो, छः तीन, छः चार, छः पाँच, छः छः। हो गए छत्तीस केस। एक से छः तक छः, बारह, अठारह, चौबीस, तीस, छत्तीस। टोटल हमारे पास ऐसे छत्तीस केस ये बनते हैं। सबको समझ में आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं? ऐसे ही आपको छत्तीस केस लिखने पड़ेंगे। आसान है, आपको पता है कैसे लिखना है। हो सकता है ना कि दो पासे तुमने फेंके, एक पे तीन आया, एक पे दो आया, तीन दो का ये केस लिखा है, ऐसे फेंका, चार और तीन आया तो चार और तीन, ऐसे हम ऐसे अनजाने में तो ऐसे लिखेंगे नहीं, हम तो पूरे, हमें तो कुल संभावित परिणाम लिखने, टोटल लिखने, तो मैक्सिमम जो हमारे पास सबसे अधिकतम पूरे टोटल संभावनाएं हो सकती वो इतनी हो सकती कि पहले पर पाओ दूसरे पर दो, पहले पे एक दूसरे पे दो, पहले पे एक दूसरे पे तीन, तो ऐसे करके टोटल कितने परिणाम बनेंगे, एक से एक से लेके छह से छह तक के जाएंगे तो टोटल छत्तीस परिणाम बनते हैं। अब इस पर टोटल केस तो हमारे पास परिणाम छत्तीस है। अब इस पर क्वेश्चन कैसे बनते हैं, अच्छे अच्छे क्वेश्चन इस पर बनते हैं जब दो पासे फेंके जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये क्वेश्चन लिखा है कि मान लीजिए हम एक पासा आइए तो दो पासे का केस कहाँ है, देखो ये जैसे तेरह नंबर है, कह रहा है दो स्लेटी, एक स्लेटी पासा और एक नीले पासे को एक साथ फेंका जाए, मतलब दो पासे हो गए, एक स्लेटी कलर का पासा था, एक उसके पास नीले रंग का था। कह रहा सभी संभावित परिणाम लिखिए, इनकी क्या प्रायिकता है कि दोनों पासों की संख्याओं का योग, मतलब जब तुमने पासे फेंके, स्लेटी वाले पे तीन आया मान लो, इस पे दो आया, तो दोनों पासों का योग तो तीन और दो मिलकर पांच। तो पासों में मैक्सिमम केस क्या होता है कि जब दो पासे फेंके जाएंगे तो योग पर आधारित बहुत केस क्वेश्चन बनते हैं कि दोनों पासों के योग पर आधारित, कि दोनों पासों पर जो अंक आए, फलक पर जो अंक आए, इस पे तीन आए, इस पे चार आए, इनके योग पर आधारित कि चार से ज्यादा आ गया योग, सात से कम आ गया, तेरह से ज्यादा आ गया, या दो के गुणन में आ गया, चार के गुणन में आ गया, उस पर क्वेश्चन बहुत बनते हैं योग पर। जैसे ये लिखा है कि बारह से छोटी है उसके बराबर संख्या है, तेरह है योग, आठ है, इन पर क्वेश्चन बनते हैं जो योग के और या अंतर के होते हैं। वो क्वेश्चन मैं एक बार कैसे बनते हैं उनके लिए एक शॉर्ट ट्रिक मैं बताता हूं कि कैसे आप याद रखोगे, कैसे अनुकूल परिणाम निकालोगे। फॉर एग्जाम्पल देखो, अब हम देखो यहां से क्या करते हैं। आपको पता है कि एक और एक है, मतलब इन दोनों इस लाइन पर जो हमारे पास पासे का योग होगा वो कितना होगा, दो, एक और एक मिलकर दो। ऐसे इस लाइन पर कितना हो जाएगा, दो और एक, एक और दो मिलकर तीन। ऐसे इस लाइन पर जाओगे तो योग कितना हो जाएगा, तीन और एक चार, दो और दो चार, तीन और एक चार, चार हो जाएगा। ऐसे इस लाइन पे जोड़ोगे तो पांच। ऐसे तुम इस लाइन को देखोगे तो पूरा योग कितना मिल रहा होगा, छह। ऐसे तुम इस लाइन को चले जाओगे योग तो तुम्हारे पास कितना योग मिल रहा होगा, सात। ऐसे ही तुम इस लाइन को देखोगे तो तुम्हें योग कितना मिलेगा, आठ। इस लाइन को देखोगे तो नौ, इस लाइन को देखोगे तो दस, इस लाइन को देखोगे तो ग्यारह और इस लाइन को देखोगे तो बारह। अब क्वेश्चन कैसा बनेगा, ये मैंने इस वजह से ये ट्रिक बताई, जो मैंने ये लाइनें खींची उससे फायदा क्या रहेगा। अब आपसे उसने क्वेश्चन पूछा, उसने पूछा कि दो पासे जब उसने फेंके तो प्राप्त संख्याओं का जो योग था वो उसके, उसने बोला कि आठ आया, ठीक। तो पासे के योग आठ आने की प्रायिकता क्या है, आठ आठ का तो क्वेश्चन आगे दिया गया, मैं छोट कोई दूसरा ले लेता हूं। मान लो नौ लिख दिया उसने कि पासे पर दोनों अंकों का योग जो है वो नौ प्राप्त होने की प्रायिकता क्या है वो बतानी है। तो टोटल केस तो तुम्हें पता है कि एक से नीचे तक छत्तीस केस बनते हैं, जब दो पासे उछाले उछाले जाते हैं तो सिक्स पावर टू छत्तीस केस बनते हैं, नीचे छत्तीस हो गया। अब पी नौ के लिए तुम्हें ढूंढने में आसानी होगी। ऐसे अनुकूल परिणाम तुम देखते हैं कि किन पासों का योग नौ हो रहा है, जैसे तीन और दो मिलकर पांच हो रहा है, तीन और तीन मिलकर छह हो रहा है, चार तीन सात हो रहा है, चार पांच मिलकर नौ हो रहा है सर, पांच और पांच दस हो जा रहा है, छह चार दस हो रहा है, तीन और छह मिलकर नौ हो रहा है। तो ये केस तुम्हारे आ जाते हैं अनुकूल परिणाम में। तो अब तुम्हें ढूंढने की जरूरत नहीं, तुम कहां देखोगे, सीधा इसमें देखो कि नौ कहां है, यहां पे ये नौ है, तो इस लाइन में तुम्हें योग नौ मिलेगा। तो ये केस हो गए कितने, एक दो तीन चार, छह तीन पांच चार, चार पांच छह तीन, मतलब कि चार ऐसे केस हो गए जिसमें हमें योग नौ मिलेगा। तो सीधे चार नौ या छत्तीस, मतलब एक बटे नौ इसकी प्रायिकता लिखने में बहुत आसानी रहेगी। सिंपल सी बात ये, तुम्हें बीच बीच में ढूंढना नहीं पड़ेगा, तुम सीधे इधर उधर देखोगे कि कहां पर ये योग वाले क्वेश्चन लिखे हैं। आपसे अगर क्वेश्चन पूछ दे कि बारह से कम प्राप्त होने का योग जो हो वो बारह से कम प्राप्त हो, ऐसे कितनी, हम उसकी संभावना बताऊं, बारह से कम माने उसने लिखा योग जो दोनों पे प्राप्त हो वो बारह से कम हो, दो पासे फेंके जाते हैं और पासों पे प्राप्त अंकों का योग बारह से कम है, उसकी प्रायिकता क्या है। तो यहां पर बारह है लेकिन हमें बारह से कम वाले चाहिए, तो बारह से कम में ग्यारह के भी केस आ जाएंगे, दस के भी, नौ के भी, आठ के, सात के, छह के, पांच के, चार के, तीन के, दो के, सभी केस आ जाएंगे, सिर्फ बारह वाला केस छोड़ के। टोटल केस छत्तीस है, बारह वाला सिर्फ एक केस है ये, तो टोटल हमारे पास कितने केस बचेंगे, पैंतीस बचेंगे, और टोटल हमारे पास छत्तीस है। सिर्फ एक केस कम हो जाएगा जो छह कॉमा छह वाला, क्योंकि बारह से कम वाले हमें चाहिए, तो बारह से कम योग जब प्राप्त हो रहा है वो कितनी है, पैंतीस है, सिर्फ छह कॉमा छह छोड़ के, तो पैंतीस बटे छत्तीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ गए बात? तो ये बहुत अच्छी ट्रिक है, इसको ऐसे ही डिटो बना लो अपनी कॉपी पे।
इससे आसानी से क्वेश्चन सॉल्व होंगे। अभी क्वेश्चन करेंगे तो देखना कितनी जल्दी जल्दी क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। ठीक, बात क्लियर है ना? इस पे और क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि पी मान लो प्रायिकता बताओ तीन के गुणज, इसका मतलब क्या है तीन के गुणज का? उसने क्वेश्चन ऐसा पूछा, मैं पूरा डिटेल में क्वेश्चन बोलता हूं कि प्रायिकता उसे बतानी कि पासों, जब दो पासों को फेंका गया तो प्राप्त अंकों का जो योग है वो तीन के गुणज में, प्राप्त अंकों का योग तीन का गुणज है। तो तीन के गुणज कौन कौन होते हैं? जो तीन के मल्टीपल हो, जिनमें तीन से भाग चला जाए। तीन का पहाड़ा मान लो, तीन छह नौ, फिर नौ के बाद बारह पंद्रह, ऐसे। तो हमारे पास तीन के गुणज में कौन कौन मिलेगा? एक तो ये तीन वाला, छह, फिर नौ और फिर बारह, यही तो तीन के गुणज है, तीन छह नौ और बारह। तो टोटल कितने केस मिल जाएंगे? देखो एक दो, तीन वाले में दो, तीन चार पांच छह सात, फिर नौ वाले में आठ नौ दस ग्यारह और फिर बारह। तो बारह बटे कितना हो जाएगा? छत्तीस। तो ऐसे हमें बारह कॉम्बिनेशन मिलेंगे, बारह ऐसे अंकों का युग्म मिलेगा जहां पर उनका जो योगफल होगा वो तीन का गुणज होगा। तो बारह बटे छत्तीस इसका आंसर होगा। समझ गए ना? तीन के गुणज मतलब तीन के गुणज कौन कौन है तीन में? एक तो तीन है, तीन कहां कहां मिल रहा है? एक दो जगह से, छह कहां कहां से? एक दो तीन चार पांच, तो पांच और दो सात हो गया, नौ, एक दो तीन चार नौ और नौ, सात और नौ कितना हो गया? ए, सात और ये कितना? आठ नौ दस ग्यारह और एक ये बारह। तो सिंपल कितना हो जाएगा? बारह तीन छत्तीस, एक बटे तीन। बहुत प्यारा क्वेश्चन, तीन के गुण, अंकों का योग जो हो वो तीन का गुणज में हो, तो बारह बटे छत्तीस इज द राइट आंसर. समझ गए ना? मैंने ये टफ क्वेश्चन बनाने की कोशिश करी है, बाकी क्वेश्चन इस पे बहुत आसान आसान से, देखो मैं कराता हूं आगे क्वेश्चन जो अपने बुक में दिए गए। पहला क्वेश्चन मान लो तीसरा नंबर उदाहरण है, तो एक पासे का क्वेश्चन है। कह रहा मान लीजिए हम एक पासा फेंकते हैं, एक पासा अगर फेंकोगे तो कॉम्बिनेशन एक दो तीन चार पांच छह, तो टोटल छह ही संभावना बनेगी, कोई उसमें युग्म तो बनेगा नहीं, तो सिंपल छह कॉम्बिनेशन हो गए। ठीक, कह रहा है पहले प्रायिकता बतानी है चार से बड़ी संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता। पी हमें बताना है चार से बड़ी, तो चार पहले पार्ट को मैं करता हूं, टोटल तो छह परिणाम होंगे, चार से बड़ी कौन है? पांच और छह, तो दो बटे छह हो जाएगा सर, एक बटे तीन आ जाएगी। सिंपल है ना, कोई दिक्कत नहीं। चार से बड़ी दो ही संख्या है, पांच या छह, तो दो, कुल परिणाम छह, एक बटे तीन। ठीक, दूसरा दूसरा कह रहा है प्रायिकता ज्ञात करें चार से छोटी या उसके बराबर संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता। चार से छोटे तो कितने? एक दो तीन, या बराबर भी है तो चार भी ले लो, चार से छोटी या उसके बराबर तो एक दो तीन चार, तो चार बटे छह मतलब कि दो बटे तीन। आसान से क्वेश्चन है, समझ गए ना। टोटल परिणाम हमारे पास छह ही रहेंगे सर, हमें पता है चार से छोटी या बराबर की बात कर रहा है, तो टोटल चार से छोटी चार तीन दो एक कोई भी हो सकती, तो सीधे आ गया चार बटे छह मतलब कि दो बटे तीन इज द राइट आंसर. चले आगे, समझ गए ना। ऐसे हम काफी क्वेश्चन भी कवर कर रहे हैं, बस साथ साथ अपना समझो काफी पार्ट कंप्लीट हो रहा है, तो साथ साथ क्वेश्चन भी करते चल रहे हैं और कॉन्सेप्ट भी समझते चल रहे हैं कि उस कॉन्सेप्ट पर जो क्वेश्चंस बनेंगे, जैसे पासे फेंके गए तो पासे पर क्या क्या क्वेश्चन होंगे, सिक्का फेंके गए तो सिक्का पर क्या क्वेश्चन होगा, अभी आगे पत्ता खींचा जाएगा तो उसके क्वेश्चंस करेंगे। अब इस पर दो पासे का क्वेश्चन करते हैं।
कह रहा है एक स्लेटी पासे और एक नीले पासे को एक साथ फेंका जाता है, ठीक। अब टोटल 36 केस बनेंगे, आपको पता है ना कि 6 की पावर एन मतलब कि 6 की पावर 2, टोटल जब दो पासे फेंके जाते हैं 36 केस बनते हैं। मैं पीछे से ही लिख रहा हूं, जब भी क्वेश्चन आएगा तो ये 36 केस तुम लिखोगे, ये नहीं सोचना कि नहीं लिखना, ये 36 केस लिख देना, तब आप आराम से राइट आंसर दोगे, गलती करने का कोई चांस नहीं होगा। अब पहला क्वेश्चन इसमें क्या कह रहा है, कह रहा अंकों का योग जो है वो 8 हो, पी आठ अंकों का, यही तो कह रहा है, कुल संभावित परिणाम लिखे जिसे इन संख्या, इसकी क्या प्रायिकता है कि दोनों पासों पर संख्याओं का योग जो है वो 8 है। तो संख्याओं का योग 8 कहां मिल रहा था, देखो 8 कहां मिल रहा है, यहां पे। टोटल केस तो हमारे पास कितने होंगे सर, टोटल केस हमारे पास होंगे 36। अब 8 वाले अनुकूल परिणाम 8 कहां कहां पे मिल रहा है, 1 2 3 4 5, तो पांच बटे छत्तीस, ठीक। पहले पार्ट का आंसर हो गया। दूसरा हो, दूसरे में क्या कह रहा है कि 13 हो, 13 में मतलब टोटल परिणाम तो 36 ही रहेगा, टोटल को तो सोचना ही नहीं है, टोटल तो 36 रहेगा। हमें क्या चाहिए 13, तो 13 कहां कहां पे भाई, 13 तो यार मिलेगा नहीं, सॉरी अंकों का जो योग हो सकता है, सीधी बात समझो, 13 हम भी ढूंढने हैं, अंकों का योग हो सकता है मैक्सिमम 12 हो सकता है, पहले पे 6 दूसरे पे 6, 6 से बड़ी संख्या थोड़ा किसी में, कभी 7 तो नहीं हमें प्राप्त होगा, तो कभी 7 तो मिलेगा नहीं, तो अंकों का योग 13 कैसे होगा। तो अंकों का योग हमेशा मैक्सिमम कितना हो सकता है, 12 अगर दो पासे फेंके जा रहे हैं। इसने कहा कि स्लेटी और एक नीले रंग के पासे को फेंका जाता है, सभी संभावित परिणाम को लिखिए, इसकी क्या प्रायिकता है कि दोनों पासों की संख्याओं का योग 13 है। तो 13 तो योग कभी मिलेगा ही नहीं, क्योंकि हमें देखें तो एक भी केस में 13 नहीं, मतलब 13 तो हमें एक भी केस में नहीं मिलेगा, जीरो केस है सिंपल, तो इसकी प्रायिकता क्या हो जाएगी, जीरो। असंभव घटना जिसे बोलते हैं, इसे हम असंभव घटना बोल सकते हैं कि दो पासे फेंक दें और उनपे अंकों का योग कभी 13 आ सकता है, नहीं आ सकता, असंभव है ऐसा। तो सिंपल प्रायिकता क्या हो जाएगी, जीरो, क्योंकि योग मैक्सिमम 12 तक हो सकता था, ठीक है। तीसरा पार्ट कह रहा है प्रायिकता ज्ञात करो 12 से छोटी या उसके बराबर, तो 12 से छोटी या उसके बराबर में तो सारे केस आ जाएंगे, टोटल प्रायिकता उसकी एक होगी। कैसे देखो, 12 से छोटे 35 केस बने थे, अभी हमने किया था 12 से कम के लिए पैंतीस बट्टे छत्तीस हो गया, और उसके बराबर भी बोल दिया मतलब 12 भी ले सकते हो, तो 36 टोटल केस हो गए। तो टोटल छत्तीस बटे छत्तीस, ये तो सर टोटल छत्तीस बटे छत्तीस मतलब कि एक आ गया इसका आंसर। समझ गए ना, अच्छे क्वेश्चन हो गए कि टोटल अगर बोल दे कि 12 से कम या उसके बराबर, तो 12 से कम ही आएगा या उसके बराबर आएगा, तो सिंपल छत्तीस बटे छत्तीस, one is the right answer. समझ गए ना, बात क्लियर सभी को? चले आगे। अब बात करते हैं जब अपने पास क्वेश्चन जो बनेगा थैले की गेंद पर, मतलब थैले पर आधारित क्वेश्चन है। थैले का मतलब क्या है, बात समझो कि मतलब आपके पास कोई एक बॉक्स है, उस बॉक्स में डिफरेंट डिफरेंट कलर की आपके पास बॉल्स हैं, मतलब कि ऐसा है कि कुछ गेंदें लाल हैं, कुछ पीली हैं, कुछ हरी हैं।
अब आप उससे कोई अगर बॉल निकालते हो, मैंने आपसे कहा कि उससे बिना देखे एक बॉल निकालो, तो क्वेश्चन बनेगा कि एक पीली गेंद आने की क्या प्रायिकता है, या लाल गेंद आने की क्या प्रायिकता है, या दो हरी गेंद आने की क्या प्रायिकता है। तो बस इसी पर क्वेश्चन बनता है, इसी की हम बात करेंगे, ठीक है। अब देखो, एक थैले में निकालना, तो थैले में मान लो तुम्हारे पास क्या है, मैं मानता हूं कि हमारे पास एक थैला है, एक हमारे पास कोई ऐसा बॉक्स है, ठीक, ऐसा जैसा वो बॉक्स बना है, इस बॉक्स में हमारे पास तीन हरी गेंद है, चार लाल है और दो नीली गेंद है, ठीक। हमारे पास टोटल कितनी गेंद है, हमारे पास एक थैला था, थैले में हमने मान लिया फॉर एग्जांपल कि तीन हरी गेंदें थी, चार लाल और दो नीली गेंदें, ठीक। टोटल कुल हमारे पास यहाँ पर परिणाम कितने हो जाएंगे, कुल परिणाम यहाँ पर आराम से आप लिख सकते हो। अब आपको पता है कि सर चार दो छह तीन नौ, कुल परिणाम सर नौ हो जाएंगे, क्योंकि सभी का योग थैले में टोटल कितनी गेंदें हैं, टोटल हमारे पास नौ गेंदें। अब आपसे अगर हम प्रायिकता एक से क्वेश्चन बनाते हैं अपने मन से, मान लो हमने एक क्वेश्चन बनाया कि आपने एक गेंद निकाली और उसके लाल होने की प्रायिकता क्या है, कि आपसे मैंने कहा कि एक ऐसा करो, एक बॉल निकालो बिना देखे, और वो बॉल तुम्हारे हाथ में जब आई तो तुमने देखा कि उसके लाल होने की प्रायिकता क्या है, कि बॉल जो तुमने निकाली थी वो लाल कलर की थी, तो कुल परिणाम तो सर नौ है, तो बटे में तो नौ ही रहेगा। लाल हमारे पास गेंद है, तो लाल गेंदे हैं कितनी सर, चार गेंदे लाल, तो प्रायिकता कितनी हो जाएगी, चार बटे नौ। लाल में से लाल आ गई सिंपल, तो चार बटे नौ हो गई, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे ही आपसे अगर कोई पूछ दे पी हरी होने की प्रायिकता, तो टोटल तो नौ है, अब हरी हमारे पास कितनी है तीन, तो तीन बटे नौ हो गई, मतलब कि एक बटे तीन हो गई, कोई दिक्कत, क्योंकि जब हरी है वो तीन में से कोई भी एक हो सकती है, तो तीन बटे नौ हो गई। ऐसे ही आपसे अगर कोई पूछ दे पी नीली, तो टोटल तो नौ है, नीली हमारे पास, नीली हमारे पास दो गेंदे हैं, तो दो बटे नौ इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। उन दोनों में से कोई भी एक गेंद आ सकती थी, तो दो बटे नौ इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। अब मान लो एक क्वेश्चन मैं और बनाता हूं, पी हरी ना हो। क्वेश्चन का मतलब यह है कि आपने, हमने तुमसे कहा कि एक बॉल निकालो इस डब्बे से, तुमने इस डब्बे में हाथ डाला, एक बॉल निकाला, और हमने कहा कि ये हरी ना हो, बाकी कोई भी हो जाए। हरी ना होने का मतलब है वो लाल हो सकती है, वो नीली हो सकती है, वो लाल और नीली हो सकती है, लेकिन हरी ना हो। तो टोटल परिणाम तो अभी भी हमारे पास नौ है, मतलब वो नौ गेंदें ही पड़ी थी उसमें अंदर, उसमें से तुमने एक बॉल निकाली और हमने कहा हरी ना हो, वो हरी ना हो मतलब कि वो कैसी होगी, या तो लाल होगी या तो नीली। तो टोटल हमारे पास अनुकूल परिणाम कितने हो सकते हैं, चार दो छह, छह में से कोई हो सकती है, लेकिन हमारे पास कौन सी नहीं होनी चाहिए, हरी नहीं होनी चाहिए। तो टोटल तो नौ था और छह हो सकती है, कोई लाल आ जाए या फिर नीली आ जाए, तो लाल और नीली मिला के कितनी है, छह, तो छह बटे नौ आंसर हो जाएगा इसका, दो तीन छह, तीन दूना छह, तीन त्रिका नौ, तो दो बटे तीन इज द राइट आंसर। समझ गए बात कि हरी ना होने का मतलब ये था कि सर टोटल तो नौ गेंदें थी हमारे पास, लेकिन हरी ना हो तो हरी ना होने का मतलब है या तो वो लाल हो या नीली। लाल और नीली मिला के है कितनी गेंदें, छह, तो उन छह में से कोई भी आ जाए, कोई दिक्कत की बात नहीं। समझ गए ना। अब इस पर क्वेश्चन की बात करें जो अपनी बुक में दे रखा है क्वेश्चन, उसकी मैं बात करता हूं। उदाहरण नंबर दो है, कह रहा है कि एक थैले में एक लाल गेंद है, ठीक थैला है हमारे पास, हमने एक थैला बनाया, एक लाल है, एक नीली है और एक पीली है, ठीक, इतनी गेंदें हैं तथा सभी गेंदें एक ही साइज की हैं, सेम साइज की हैं। कृतिका बिना थैले में झांके उसमें से एक गेंद निकालती है, ठीक, इनमें से एक गेंद निकालती है। तो कह रहा है कि प्रायिकता ज्ञात करनी कि वह गेंद पीली है। अच्छा, तो बात समझो, सिंपल क्वेश्चन हो गया तो यार एकदम। टोटल परिणाम कितने हमारे पास, कुल है, कुल परिणाम तीन है, कुल परिणाम टोटल तीन ही गेंदे हैं ना, तो कुल परिणाम कितने आएंगे, कुल परिणाम तीन है। इसने कहा पीली होने की, पी पीली, टोटल तो सर तीन है, पीली कितनी है, एक गेंद, तो एक बटे तीन। ऐसे में पी नीली, पी नीली होने की तीन टोटल गेंदे, नीली कितनी है, एक, तो एक बटे तीन। पी लाल, टोटल गेंदे कितनी है, तीन, लाल कितनी है, एक, तो एक बटे, सबकी एक बटे तीन, एक बटे तीन, एक बटे तीन। अगर इसी में एक क्वेश्चन मैं खुद से अपने मन से बनाऊं, ये तो सिंपल वाले क्वेश्चन, फर्जी क्वेश्चन दिए गए, मैं थोड़ा टफ करने की कोशिश करूं, मान लो मैं लिखूं कि पी नीली ना हो, हमने प्रायिकता पूछी कि आपने एक गेंद निकाली लेकिन वो नीली ना हो, आपके पास टोटल गेंदें कितनी हैं, टोटल गेंदें तो तीन है सर, टोटल तो हमारे पास तीन ही है, लेकिन आपने कहा सर नीली ना हो, मतलब कि वो लाल हो सकती है, वो पीली हो सकती है, तो अब दो कोई आ जाए, या तो लाल आ जाए या पीली, तो अनुकूल हमारे पक्ष में कितने परिणाम है, दो, तो दो हमने यहां से निकाल लिए, या तो लाल आ जाए या पीली आ जाए, लेकिन नीली ना आए, टोटल परिणाम तीन थे, तो दो बटे तीन इज द राइट आंसर। ठीक है, ये मैंने अपने मन से लिखा है, कंफ्यूज ना होना, क्योंकि ताकि अच्छे लेवल के भी अपने क्वेश्चन प्रैक्टिस हो जाए। ये तो सिंपल वाले तो हम लोग कर ही लेंगे। ठीक है, अपनी तैयारी एक नंबर की होनी चाहिए। अगली बात करते हैं, एक और अच्छा क्वेश्चन है इसमें, थैले पर ही आधारित। एक थैला है हमारे पास, ठीक, फिर से एक थैला है, बनाते हैं, एक थैला है। इस थैले में क्या है, इस थैले में केवल नींबू की महक वाली मीठी गोलियां हैं, केवल नींबू की महक वाली मीठी गोलियां हैं। मैं लिख देता हूं पूरी बात, ठीक। इस थैले में तुम्हारे पास क्या है, केवल नींबू के महक वाली मीठी गोलियां हैं, ठीक। मालिनी बिना थैले में जाके, ठीक, उसमें से एक गोली निकालती है, एक गोली निकालती है, तो इसकी क्या प्रायिकता है कि वह निकाली गई गोली संतरे की महक वाली होगी? क्या फर्जी बात है, बात समझो। पी हमें क्या निकालना, संतरे की महक वाली, संतरे की महक वाली। टोटल हम बात समझो, टोटल परिणाम, कुल परिणाम, अनुकूल परिणाम की बात तो बाद में है, हमें संख्या तो वैसे भी नहीं दी गई। इसमें थैले में जितनी भी गोलियां, हमें नहीं पता कितनी गोलियां हैं, लेकिन वो है कौन सी, वो सिंपल नींबू की महक वाली गोलियां हैं। आपके पास एक पैकेट है, उस पैकेट में केवल नींबू की महक वाली सिंपल गोलियां हैं, संतरे की महक वाली तो कोई गोली ही नहीं है उसमें। अगर हम उसमें हाथ डाल के निकालेंगे, चाहे कोई भी गोली निकाले, वो हमेशा कौन सी आएगी, नींबू के महक वाली, क्योंकि संतरे की महक वाली गोली नहीं, उसकी तो बात ही नहीं कोई हुई है। थैले की जो बात हुई उस थैले में सिंपल कहा उसने कि केवल नींबू के महक वाली गोलियां हैं, तो हम हाथ निकाल के कैसे संभावना है कि ये तो बात असंभव है ना कि वहां से संतरा आ जाए, जादू धोना कर रहे हैं। वो तो पड़ी तो सामने ही है, गणित है ना कि नीली हमारे पास नींबू के महक की गोलियां हैं और उससे हम गोली निकालते हैं तो नींबू के महक की ही निकलेगी, ना कि संतरे की निकलेगी, तो वो असंभव घटना है। तो इसकी प्रायिकता कितनी हो जाएगी, जीरो। कभी ऐसा नहीं होगा कि हम हाथ डाल के निकालें और संतरे की महक की आ जाए, हमेशा काहे की आएगी, नींबू के महक की। तो अगर आपसे नींबू के महक की गोलियां पूछे, जैसे सेकेंड पार्ट में पूछा है कि नींबू के महक की वाली गोलियां, तो उसकी प्रायिकता एक है, क्योंकि हमेशा जब भी हम हाथ डालेंगे वो हमें नींबू के महक वाली ही गोली मिलेगी, जबकि संतरे की महक वाली कभी नहीं मिलेगी, क्योंकि उसमें गोलियां ही नहीं है संतरे की महक वाली। तो सिंपल संतरे की महक वालों की गोलियों की प्रायिकता जीरो, जबकि जब नींबू की महक की निकलेगी उसकी प्रायिकता एक होगी, वो तो निकलेगी ही जब भी आप हाथ डालोगे, क्योंकि नींबू के महक की गोलियां ही है वहां पे, तो दूसरी गोली कैसे निकल सकती है, सीधी सी बात है। समझ गए बात को? तो संतरे के महक वाली जब निकालने की बात आ रही तो प्रायिकता जीरो। इससे संतरे की जगह कुछ भी लिख दे यार, आम की महक की लिख दे, तरबूज के महक की लिख दे, वो सबकी प्रायिकता जीरो होगी। सिर्फ नींबू के महक की ही गोलियां निकलेगी, उसकी प्रायिकता वन होगी। ठीक है, चले आगे। छठा क्वेश्चन हो गया। अब बात करते हैं नवे क्वेश्चन की। एक्सरसाइज का ही क्वेश्चन चलना है। डिब्बे में हमारे पास उसी पर आधारित क्वेश्चन है। मैं सारे क्वेश्चन करा दूंगा जो क्वेश्चन है उसमें। ये तो घटना के आधारित पर जो मैंने अभी घटनाएं बता रहे हैं, इस पर सबसे ज्यादा चांसेस होते हैं एक नंबर, दो नंबर या तीन नंबर क्वेश्चन बनने पे, जो हमारे पास पासा फेंका जाता है या सिक्का उछाला जाता है या थैले से बॉल निकाली जाती है या ताश की गड्डी से कोई पत्ता निकाला जाता है। इनको एक एक करके घटना डिस्कस कर रहे हैं, उसी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एक्सरसाइज में दिए गए, जो मैं अपनी तरफ से एग्जांपल बना सकता हूं, वो मैं सारे क्वेश्चन आपको करा रहा हूं। इसके अलावा भी कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं जो 14.2 में है, जो इनसे रिलेटेड नहीं, कोई नई घटनाओं की बात की गई, उन, उनकी भी प्रैक्टिस हम आगे करेंगे, वो भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। ठीक है, कंफ्यूज ना होना। अभी हम इसी की बात कर रहे हैं, थैले की ही बात करते हैं। कह रहे हैं एक डिब्बे में पांच लाल कंचे हैं, ठीक है, एक डिब्बा है हमारे पास, ठीक, कह रहा है इसमें पांच लाल कंचे हैं, ठीक, चार सफेद है, चार सफेद है, ठीक, और चार हरे, चार हरे, इतने कंचे हैं। पांच चार नौ चार तेरह टोटल हमारे पास कंचे हैं, जिसमें से पांच लाल हैं, अच्छा आठ सफेद थे, अच्छा पांच लाल हैं, आठ सफेद हैं, चार हरे हैं, तो टोटल हमारे पास लिखें, यहां पे हम लिख देते हैं कुल परिणाम, जिससे आपको आइडिया रहे। कुल परिणाम का मतलब यही है कि टोटल हमारे पास कुल कितने कंचे हैं। आठ चार बारह पांच सत्रह, बारह पांच सत्रह कंचे हैं हमारे पास, ठीक ठीक। आगे बात समझते हैं। कह रहा है इस डिब्बे में से एक कंचा यादृच्छा निकाला जाता है। देखो यादृच्छा कंफ्यूज ना होना, तुम्हें बता देते हैं। यादृच्छा का इंग्लिश मतलब होता है रैंडम, रैंडमली, हमें नहीं पता, हमने बस ऐसे, हाँ ऐसे बिना देखे उससे ऐसे निकाल लिया। रैंडमली जो होता है, जैसे बोल देते हैं बिना झांके डब्बे में, बिना अंदर, यादृच्छा मतलब रैंडमली, कोई भी अचानक से हमने एक ऐसे निकाल लिया, ठीक। तो कंफ्यूज ना होना कि सर यादृच्छा क्या आ गया शब्द। अब आगे बात करते हैं, निकाला जाता है, इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाला गया कंचा लाल है। पहले हमें प्रायिकता बतानी है लाल होने की, ये तो क्वेश्चन कर लिए यार ऐसे। टोटल कितने हमारे पास है बटे में, तो हमारे पास वो फार्मूला सब में लिखना, मैं लिख नहीं रहा हूं, आप ऐसा ना स्टार्ट कर देना, आप लिखना प्रायिकता बराबर अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम, फिर आप लिखना पी लाल बराबर, अब आपको पता है कि कुल परिणाम सत्रह है, अनुकूल परिणाम लाल कितनी है पांच, तो पांच बटे सत्रह, ठीक। दूसरा सफेद, आसान आसान क्वेश्चन बनते हैं इस पे। टोटल तो सत्रह ही है, सफेद हमारे पास है कितने आठ, तो आठ बटे सत्रह, सीधी बात है। टोटल है कितनी आठ, टोटल है कितनी सत्रह, हमें चाहिए सफेद, तो सफेद है कितनी आठ, तो आठ बटे सत्रह। तीसरा देखो बढ़िया क्वेश्चन बना, वैसे ही है जैसा भी हम बना रहे थे, पी हरा नहीं, पी हरा नहीं है, अभी भी हमारे पास सत्रह ही परिणाम है, टोटल तो सत्रह ही है, ठीक। अब इसने क्वेश्चन किया कि हरा नहीं है, बात समझ रहे हो, हरा नहीं होने का मतलब क्या है कि या तो वो लाल है या सफेद है, मतलब आठ पांच तेरह में से कोई भी हो सकता है, या तो वो पांच लाल हो सकती है या सफेद हो सकती है, लेकिन हरा नहीं। तो आठ पांच तेरह बटे सत्रह इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है, क्योंकि इसने बोला मैक्स कि हरा होना ही नहीं चाहिए, लाल हो जाए सफेद हो जाए, तो लाल हमारे पास है कितनी पांच, सफेद है कितनी आठ, तो आठ पांच तेरह टोटल हमारे पास अनुकूल परिणाम है, बटे में सत्रह आ गया। समझ गए कंचों की बात। अब चलते हैं ताश के पत्तों की बात करते हैं, ठीक। इस पर प्यारे प्यारे क्वेश्चन बनते हैं। मैं थोड़ा सा शॉर्ट में इंट्रोडक्शन दे देता हूं, किसी को ताश के पत्तों के बारे में पता होगा, बहुत बच्चों को नहीं पता होगा कि क्या-क्या पत्ते होते हैं। हमें गणित के माध्यम से उपयोग करना है, तो हमें खेलना नहीं आना चाहिए, हमें सिंपल उन पत्तों के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि क्या-क्या चीजें होती हैं, ठीक। जिसको पता है कि ये ये चीजें होती है, जिसने देख रखा कोई दिक्कत नहीं, नहीं देख रखा तो जितना काम की चीज है वो मैं बता देता हूँ और आपके माइंड में एक इमेज बन जाएगी कि ये चीजें होती हैं, ठीक है। बाकी उससे ज्यादा कंफ्यूज ना होना कि सर हमें इसके लिए खेलना आना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं, आराम से ऐसे समझ में आ जाएगा, ठीक है। टोटल हमारे पास पत्ते जो होते हैं ताश में बावन पत्ते होते हैं, बावन पत्ते होते हैं, ठीक। इन बावन पत्तों में ये हुकुम के पत्ते होते हैं, दिख रही होगी फोटो, इनको हुकुम बोलते हैं, ठीक। ये ईंट होती है, ठीक। ये हमारे पास पान होती है, चार प्रकार के बेसिकली पत्ते होते हैं, और ये चिड़ी होती है, ठीक, हमारे पास हुकुम को जो पत्ते होते हैं वो तेरह होते हैं, तेरह ही हमारे पास ईंट के पत्ते होते हैं, तेरह ही हमारे पास पान के पत्ते होते हैं और तेरह ही हमारे पास चिड़ी के पत्ते होते हैं। टोटल बावन पत्तों में तेरह हमारे पास हुकुम के पत्ते, तेरह ईंट के पत्ते, तेरह पान के पत्ते और तेरह चिड़ी के पत्ते होते हैं। सब तेरह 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 होते हैं। ठीक, अब कुछ इसमें इंपॉर्टेंट बातें वो मैं लिखता हूं यहां पर अलग पेज पे। ठीक, टोटल पत्ते हमारे पास कितने हैं? बावन लिखता हूं मैं, बावन पत्ते हैं। जो चीजें हमें पता होना चाहिए जिस पर क्वेश्चन बनेंगे। ठीक, इन बावन पत्तों में कौन कौन से प्रकार होते हैं मैं लिख देता हूं। हुकुम, चिड़ी, पान और ईंट। ठीक, हुकुम के पत्ते कितने होते हैं? तेरह। तेरह ही हमारे पास चिड़ी के होते हैं, तेरह ही पान के होते हैं और तेरह ही ईंट के होते हैं। एक और इंपॉर्टेंट बात, जो हुकुम और चिड़ी के पत्ते होते हैं ये कैसे होते हैं? काले। तेरह ये हुकुम के और तेरह ये चिड़ी के, ये कैसे होते हैं? काले पत्ते होते हैं। इनका रंग कैसा होता है? काला। तो इसको काला भी कभी क्वेश्चन आएगा कि काला पत्ता निकलने की प्रायिकता, तो काले कितने हो गए? तेरह और तेरह मिलकर छब्बीस पत्ते। ठीक, क्योंकि तेरह हमारे पास चिड़ी के, तेरह हुकुम के काले, तो टोटल छब्बीस हो गए। ऐसे ये हमारे पास जो होते हैं पान और ईंट के, पान के और ईंट के वो कैसे होते हैं? लाल। तो ये हमारे पास होते हैं सर लाल। तो लाल तेरह ये तेरह ये मिलकर कितने हो गए? छब्बीस हमारे पास पत्ते लाल हो गए। सीधी सी बात ही हो गई, ये बेसिक बेसिक सी बात हो गई। अब इसमें कुछ खास पत्ते कौन कौन से होते हैं? खास पत्ते ये होते हैं कि चार हमारे पास इक्के होते हैं, ठीक, चार हमारे पास बादशाह होते हैं, ठीक, चार हमारे पास बेगम होती हैं, चार हमारे पास गुलाम होते हैं। ठीक, देखो जैसे फॉर एग्जांपल बात समझो यहां से, जैसे एक नंबर ए से स्टार्ट होता है, फिर अगला पत्ता होता है दो से, दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, और ये इक्का, फिर ये बादशाह और फिर गुलाम, और फिर हमारे पास ये ये इक्का हो गया, ये फिर बादशाह। के नंबर जो होता है इसको बादशाह, क्यू नंबर जो होता है उसको हम गुलाम बेगम बोलते हैं, और जे नंबर जो होता है इसको हम गुलाम बोलते हैं। ठीक है, तो जो बेसिक है इसमें बात है कि तीन पत्ते ये हमारे पास कैसे हो गए, ये तीन पत्ते जो बादशाह है, जो बेगम है, जो गुलाम है, ये तीन पत्ते ऐसे होते हैं जिन पे तस्वीर बनी होती है, देख रहे हैं, सिंपल, बाकी किसी पे तस्वीर नहीं। इनको तस्वीर वाले पत्ते भी बोलते हैं। तीन ये हो गए, तीन ये हो गए, तीन ये हो गए, तीन ये हो गए, मतलब तीन हुकुम में हो गए, तीन चिड़ी में हो गए, तीन पान में हो गए, तीन ईंट में हो गए, जिन पर तस्वीर होती है या फेस कार्ड भी बोलते हैं। तो सिंपल सी बात ये होती है, जो ये बादशाह, बेगम, गुलाम ये होते हैं, इनको बोलते हैं तस्वीर वाले पत्ते या चेहरे वाले पत्ते, तस्वीर वाले पत्ते।
तस्वीर वाले पत्ते, कहीं क्वेश्चन में लिखा हो फेस कार्ड, ठीक। तो तस्वीर वाले जो पत्ते होते हैं वो स्पेशल होते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन पूछेगा कि जब आपने पत्ता निकाला तो वो एक तस्वीर का पत्ता निकला, और तस्वीर वाले पत्ते टोटल कितने हो गए, चार चार आठ चार बारह, ठीक, चार चार हो गए, क्योंकि आपको पता है कि सर ये चार बादशाह होंगे, फिर चार हमारे पास बेगम होंगी और चार हमारे पास गुलाम होंगे। इसमें तस्वीर वाले पत्तों में जो बारह होते हैं, इसमें दो काले बादशाह, दो लाल बादशाह, दो काली बेगम, दो लाल बेगम, दो लाल गुलाम और दो काले गुलाम, ठीक। पता ही आपको कि ये काला गुलाम, ये काला गुलाम, दो लाल गुलाम, दो लाल बेगम, दो काली बेगम, दो लाल बादशाह, दो काले बादशाह, ठीक, समझ गए ना। ये बेसिक बेसिक सी बात होगी, इतने से काम हो जाएगा। इतनी बातें हम लोगों को पता होनी चाहिए बेसिक से, और जो बातें आएंगी वो धीरे से बता देंगे हम आपको। बाकी इतनी बातें तो हमें पता ही होनी चाहिए। और चार इक्के होते हैं, जिसमें दो काले इक्के होते हैं और दो लाल, क्योंकि काले पत्ते एक हुकुम का होगा, एक चिड़ी का, ईंट और पान वाले लाल होंगे, तो दो काले होंगे, दो लाल होंगे, सीधी सी बात ये है, समझ गए ना। चले आगे, अब इस पर कैसे क्वेश्चंस बनते हैं उनकी हम बात करते हैं। जैसे चौथा नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है अच्छी प्रकार से फेंटी हुई बावन पत्तों की एक गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है। अच्छी तरह फेंटी गई एक बावन पत्तों की एक हमारे पास ताश की गड्डी थी, इससे एक पत्ता उसने निकाला, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। पहला क्वेश्चन इसका है, अब हमें पता है कि ताश के पत्तों की बात होती है, कुल परिणाम हमेशा बावन होंगे, क्योंकि उसमें पत्ते कितने होते हैं, बावन। तो ताश के पत्तों में हमेशा कुल परिणाम कितने रहते हैं, फिफ्टी टू, बावन, ठीक। पहला क्वेश्चन इसने कहा कि प्रायिकता आप निकालो इक्का आने की, टोटल परिणाम हमारे पास कितने होंगे, कुल परिणाम तो बावन ही होंगे। कह रहा है इसमें इक्का हो तो इक्का कितने होते हैं, अभी मैंने बताया दो काले इक्के, दो लाल इक्के, चार इक्के होते हैं हमारे पास, ठीक। तो अनुकूल परिणाम इन चारों इक्कों में से कोई भी एक आ सकता है, तो सिंपल चार हमारे पास हो जाएगा अनुकूल परिणाम, और टोटल परिणाम है बावन, तो चार बटे बावन इसकी प्रायिकता हो जाएगी, तो एक बटे यहां से कितना हो जाएगा, तेरह चौको बावन, तो एक बटे तेरह इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ गए ना, क्योंकि टोटल परिणाम है बावन, चार इक्के होते हैं तो चार बटे बावन। दूसरा क्वेश्चन है इसमें प्रायिकता निकालनी है हमें, एक इक्का नहीं होगा, जो पत्ता निकाला वो इक्का नहीं है, सीधी सी बात यह है, इक्का नहीं है। जो निकाला गया पत्ता है, कह तो रहा है, इसकी प्रायिकता प्रकलित कीजिए कि वह पत्ता जो एक निकाला जाता है वो एक इक्का होगा या एक इक्का नहीं होगा। अगर इक्का नहीं होगा तो इसके अलावा हमारे पास टोटल परिणाम तो बावन ही है।
अगर इक्का नहीं होगा तो बावन में से वो चार पत्ते हटा दो इक्के वाले, बाकी कोई भी हो सकता है। देखो टोटल बावन पत्ते होते हैं, इन बावन पत्तों में से सिर्फ चार इक्के वाले पत्ते हटा दो, तो बचे हुए पत्ते जो होंगे वो इक्के के अलावा वाले पत्ते होंगे। अब हमने पत्ता निकाला, उसमें इक्का नहीं होना चाहिए था, तो बावन में से हमने चारों इक्के हटा के उनमें से कोई पत्ते ले लो, तो हमारे पास अनुकूल परिणाम कितने हो गए, अड़तालीस। बावन से चार कम कर दो तो अड़तालीस बटे बावन इसका राइट आंसर हो जाएगा। बात समझ में आई? क्योंकि इक्के हमारे पास चार होते हैं तो चार हमने हटा दिए चारों इक्के, अब बचे कितने, बावन में से चार पत्ते हट गए, बावन में से चार हट गए तो अड़तालीस बचे, उन अड़तालीस में से कोई भी बाहर निकाला है कोई दिक्कत नहीं, इक्का नहीं होना चाहिए था, तो अड़तालीस बटे बावन हो गया। तो कितना आंसर हो जाएगा, चार से काटो, चार एकम चार, चार दूना आठ, चार एकम चार और चार तीन बारह, बारह बटे तेरह। ठीक है, तो बारह बटे तेरह इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है ना? चले आगे और एक क्वेश्चन करते हैं इस पर, बावन ताश की पत्तों वाला से। चौदह नंबर क्वेश्चन है, एक्सरसाइज का क्वेश्चन अब मैंने लिया है। कह रहा है बावन ताश की पत्तों को अच्छी तरह फेंटी जाने वाली एक गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है, फिर से एक पत्ता निकाला गया, प्रायिकता ज्ञात करिए, लाल रंग का बादशाह। पहला क्वेश्चन, कुल परिणाम हमारे पास वही रहेंगे, कुल परिणाम कितने रहेंगे, बावन। लाल बादशाह, लाल रंग का बादशाह होना चाहिए। टोटल बादशाह कितने होते थे, चार, चार बादशाह होते थे सर, एक दो तीन चार, इसमें दो लाल होते थे, दो हमारे पास काले होते थे। चार बादशाह होंगे, चार में दो लाल होंगे और दो काले। दो लाल कौन से होंगे, ईंट और पान के, और दो चिड़ी और काले और हुकुम के काले होते हैं। तो सिंपल हमारे पास हो जाएगा सर, दो हमारे पास होते हैं लाल बादशाह, तो दो हमारे पास आ जाएगा। लाल रंग का बादशाह बोल रहा है तो दो अनुकूल परिणाम है, या तो पान का होगा या ईंट का होगा, तो दो बटे बावन, मतलब कि एक बटे आ जाएगा, कितना हो गया ये, छब्बीस, तो एक बटे छब्बीस इसका राइट आंसर। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है, दूसरा क्वेश्चन में एक फेस कार्ड अर्थात तस्वीर वाला पत्ता, समझ गए आगे क्वेश्चन ना, तस्वीर वाले पत्ते कितने होते हैं, बारह, चार बादशाह चार बेगम चार गुलाम मिला के बारह हमारे पास तस्वीर वाले पत्ते होते हैं। टोटल हमारे पास बावन परिणाम है और पत्ता निकाला गया वो तस्वीर वाला होना चाहिए, तो बारह बटे बावन, बारह से इसको काट लेते हैं, बारह तीन छत्तीस बारह चौतालीस नहीं कटे, छह से चार से काट लेते हैं, चार तीन बारह, चार एकम चार और चार तीन बारह, तीन बटे तेरह। ठीक है, तस्वीर वाला पत्ता चाहिए था या फेस कार्ड चाहिए था, तो बारह बटे बावन, तीन बटे तेरह हो गया। तीसरा हो, तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रायिकता हमें निकालनी है, लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता, लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता, समझ रहे हो ना, लाल रंग का फिर तस्वीर वाला, तस्वीर वाले पत्ते कितने हैं, देखो बात समझो, इंपॉर्टेंट हो गया क्वेश्चन। तस्वीर वाले पत्ते टोटल तो बारह है, इसमें से लाल रंग के दो इसमें से लाल होंगे, बादशाह दो लाल होंगे, दो बेगम लाल होंगी, दो गुलाम लाल होंगे, इसमें छह लाल होते हैं, छह काले। तस्वीर वाले पत्ते टोटल बारह, उसमें छह लाल छह काले, क्योंकि सब आधा आधा चलता है, क्योंकि या तो लाल होगा या काला होगा, और दो लाल होंगे दो काले होंगे। लाल कौन से होंगे, ईंट और पान के, और हुकुम और चिड़ी के काले होंगे।
तो दो यहाँ से लाल, दो यहाँ से लाल, दो यहाँ से लाल, कितने लाल हो गए हमारे पास? छह, दो दो चार दो छह लाल हो गए। तो हमारे पास तीसरा क्वेश्चन जो होगा, इसमें टोटल केस तो बावन है, लेकिन छह बटे बावन बनेगा। तो यहाँ से हो गया तीन दूना छः और तीन एकम तीन, तीन से नहीं जाएगा ना, चार से दो से काट दो फिर, दो तीन छः, दो एकम दो और दो दूना चार, दो दूना चार, दो छह बारह, तीन बटे छब्बीस। ठीक है, चौथा चौथा क्वेश्चन कह रहा है पान का गुलाम, बहुत बढ़िया। टोटल तो अभी भी हमारे पास बावन है, उसके लिए कुछ सोचना नहीं। पान का गुलाम चाहिए, गुलाम होते कितने हैं? अच्छा अच्छा ये बात समझो, पान का गुलाम चाहिए, पान का गुलाम तो यार एक ही होगा ना। देखो बात समझो, गुलाम वैसे टोटल हमारे पास कितने होते हैं सर? एक दो, जे वाला जो होता है वो गुलाम होता है चार, एक दो तीन चार गुलाम होता है। उसमें कौन सा चाहिए उसे? पान वाला, ये है पान वाला, ये पान के पत्ते हैं, पान वाला ये पत्ता है, तो पान वाला केवल एक गुलाम होता है, तो एक बटे बावन सीधा आंसर कितना होगा? केवल एक बटे बावन, क्योंकि पान का गुलाम केवल एक होता है, कोई और नहीं होते। गुलाम चार होते हैं लेकिन उसमें से पान का तो केवल एक बटे बावन। अगर उसी में कह दे ईंट का गुलाम एक बटे बावन, चिड़े का गुलाम एक बटे बावन, हुकुम का गुलाम एक बटे बावन, तो इन सब की प्रायिकता एक बटे बावन। चौथा हो गया, चले पांचवें पर। इसमें पत्ते के सारे क्वेश्चन लगभग कवर हो जाएंगे। अच्छा क्वेश्चन है ये। पांचवा नंबर कह रहा है हुकुम का पत्ता, टोटल तो हमारे पास बावन ही होंगे, कोई दिक्कत नहीं। हुकुम का पत्ता, हुकुम के कितने होते हैं? देखो तेरह हुकुम के होते हैं, तेरह चिड़ी के, तेरह पान के, तेरह ईंट के। आपसे पूछ दें ईंट का पत्ता तेरह बटे बावन, पान का पत्ता तेरह बटे बावन, चिड़ी का पत्ता तेरह बटे बावन, हुकुम का पत्ता तेरह बटे बावन। तो काय का पूछा है? हुकुम का। हुकुम का मतलब कि तेरह बटे बावन, तेरह हमारे पास टोटल हुकुम के पत्ते होते हैं, बावन टोटल, तो तेरह कम तेरह तीन छब्बीस, तीन तीन उनतालीस, तेरह चौको बावन, एक बटे चार, एक बटे चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, अंतिम क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन कह रहा है एक ईंट की बेगम, फिर से प्रायिकता वही हो जाएगी, बेगम तो चार होती लेकिन ईंट की केवल एक होती। जैसे हमारे पास ये था अभी क्या का गुलाम था, पान का गुलाम था, वैसे ही एक ईंट की बेगम का क्वेश्चन है कि ईंट की बेगम तो सर एक ही होगी, बेगम चार होती लेकिन उसमें ईंट वाली केवल एक होगी, तो एक बटे बावन इज द राइट आंसर। ठीक है, बात समझ में आ गई सभी को? कोई डाउट हो तो बताओ, किसी क्वेश्चन में डाउट लगे एक बार पीछे करना, पत्तों के बारे में देखना, फिर क्वेश्चन देखना, समझ में आ जाएगा। कभी ऐसा नहीं होगा कि नहीं समझ में आएगा। बैक करके थोड़ा सा दो दस पांच सेकंड वापस करके देख लिया करो, टेक्नोलॉजी है अपने पास, आराम से पूरी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ये बात हो गई पत्तों के बारे में। एक और पत्ते का क्वेश्चन दिया हुआ है, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इसमें सारी चीजें पत्ते के बारे में क्लियर हो जाएंगी यहां से, फिर पत्ते का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा हम लोगों का।
पत्ते का एक और क्वेश्चन है, पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। कह रहा है ताश के पांच पत्तों में, इस बार बावन टोटल पत्ते नहीं है, देखो इसने क्या कहा, ताश के पांच पत्ते हैं हमारे पास, मतलब उस बावन में से केवल पांच अपने पास रखे, उन्हीं की बात करेंगे, तो कुल परिणाम इस बार पांच ही रहेंगे क्योंकि पूरी गड्डी नहीं ली है इसने। वो लिखता है हर बार जब कि बावन ताश के पत्तों की गड्डी में, इस बार लिखा ताश के पांच पत्ते ईंट का दहला, गुलाम, बेगम, बादशाह और इक्का को पलट करके अच्छी तरह फेंटा जाता है, मतलब पांच पत्ते लेकर फेंटा है उसने, तो पांच ही पत्ते, कुल परिणाम पांच होंगे। कौन कौन से पत्ते हैं लिख लेते हैं एक बार। हमारे पास है ईंट का दहला, ईंट का दहला, दहला मतलब समझ रहे टेन नंबर है, ईंट का दस नंबर वाला पत्ता है, गुलाम, बेगम और बादशाह, ठीक, इतने पत्ते हैं। बादशाह एक और होगा और इक्का है। ये टोटल पांच पत्ते हैं, एक दो तीन चार पांच। हमें ये नहीं पता कि इक्का कौन सा है, कि चिड़ी का है कि ईंट का है कि पान का, बस एक इक्का है, कोई ये नहीं पता हमें। बादशाह ऐसे हमें नहीं पता कौन सा बादशाह है, लेकिन एक बादशाह है। बेगम एक बेगम है, एक गुलाम है। दहले में हमें ये पता है कि ईंट का दहला है, बस दहला नहीं, उसमें ईंट का स्पेसिफिक पता है। तो एक दो तीन चार पांच, तो सिंपल कुल परिणाम कितने हो गए, पांच। कुल परिणाम, कुल परिणाम हो गए सर पांच। अब क्वेश्चंस पे आते हैं, ठीक है। अब कह रहा है कि पहला क्वेश्चन क्या है, कह रहा है इसकी क्या प्रायिकता है कि वह पत्ता एक बेगम है। देखो पहले बात समझो, कुल परिणाम यहां पर कितना चलेगा, बावन ना लिख लेना, कोई पांच लिखेंगे, क्योंकि इस बार हमारे पास टोटल पांच ही पत्ते हैं और उसी से हम बात कर रहे हैं, उन्हीं के हम क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं। हमने क्वेश्चन जो बनाया वो पांच ही पत्ते लेकर बनाया है, तो कुल परिणाम तो पांच है। अब क्वेश्चन की बात करते हैं कि वह पत्ता एक बेगम है, तो बेगम आने की प्रायिकता, ये देखो एक बेगम है, सिंपल एक ही बेगम तो है, एक बेगम है, पांच में से एक बेगम है तो एक बटे पांच, एक बटे पांच इसका राइट आंसर हो जाएगा। बेगम आ सकती है, ये एक बेगम है, एक बटे पांच हो गया। दूसरा हो, यदि बेगम निकल आती है, ठीक, मान लो ऐसे हमने निकाला था तो बेगम निकल आई, ठीक, कोई बात नहीं, तो उसे अलग रख दिया जाता है। अलग रखने का मतलब क्या है, जैसे पांच पत्ते थे, हमने इन पांच पत्तों में से एक पत्ता निकाला और ये बेगम निकली, और बेगम को हमने क्या किया, अलग निकाल दिया, मतलब इससे हटा दिया, इसको मैंने हटा दिया, समझो बात, इसको हमने अलग निकाल के रख लिया। अब टोटल कितने बचे, दो या दो चार। अभी तक क्या होता था कि पत्ते हम निकाल लेते थे लेकिन फिर वापस रख के फिर अगला केस देखते थे। इस बार उसने क्या किया, बेगम निकाल ली, फिर उसको वापस नहीं रखा। ये तो कहा बेगम हमने निकल आती है और उसे अलग रख दिया जो, और एक अन्य पत्ता निकाला जाता है, मतलब इसको हमने निकाल के अलग रख दिया। अब टोटल परिणाम हमारे पास कितने बचेंगे, P बराबर, अब पांच में से हमारे पास टोटल परिणाम कितने बचे, चार, क्योंकि हमने बेगम निकाल के अलग रख दी। इसके बाद उसने क्वेश्चन पूछा कि इसकी क्या प्रायिकता है, क्योंकि उसके बाद उसने एक अन्य पत्ता निकाला, फिर इसके बाद इन चार में से एक पत्ता निकालता है कि इसकी क्या प्रायिकता है कि दूसरा निकाला गया पत्ता ए इक्का है, तो दूसरा निकाला गया पत्ता इक्का कितने हैं, एक है, तो एक बटे चार हो जाएगी। बात समझ में आई? मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूं, प्यारा हो गया क्वेश्चन। पहले पार्ट में तो उसने कहा कि पांच पत्ते थे उसके पास, कौन कौन से पांच, मैं रिपीट कर रहा हूं, सुनना ध्यान से। पांच पत्ते थे उसके पास, ईंट का दैला था, गुलाम था, बेगम थी, बादशाह था और इक्का था। उसने पहला क्वेश्चन किया कि एक पत्ता निकाला और पत्ता बेगम निकला, इसकी क्या प्रायिकता है। तो पांच पत्ते कुल परिणाम में आ गए और हमने बेगम निकाली थी, तो बेगम निकली वो एक बटे पांच हो गई। सिंपल सा एक पत्ता वो बेगम हमारी निकल आई तो एक बटे पांच हो गई, क्योंकि एक ही बेगम यहाँ पे दी गई थी। दूसरे क्वेश्चन में इसने कहा कि बेगम जो निकाली थी उसको तुम उठा के अलग रख दो। अब बचे हुए चार पत्तों की बात करते हैं, फिर उनमें चार में से बचे हुए पत्तों में से एक पत्ता हम निकालते हैं, तो कुल परिणाम अब बचे हमारे पास चार। जब इनमें से इन चार में से एक निकाला जाता है तो वो कह रहा है एक इक्का होना चाहिए, तो इक्का कितने हैं, एक ही इक्का है, तो एक बटे चार इसका आंसर हो गया। ऐसे ही तीसरे पार्ट में देखो तो तीसरा बहुत प्यारा पार्ट है। तीसरा पार्ट में कह रहा है कि एक बेगम हो। अब जब ये चार पत्ते जो बचे इनमें कोई तुम्हें बेगम दिख रही है, कुल परिणाम तो अभी भी हमारे पास सर कितने हैं, चार है, कोई दिक्कत नहीं, वो पत्ता हमने निकाल, बेगम हटा दी थी, बाकी चार में से हम खेल रहे हैं। लेकिन अब बेगम है ही नहीं, क्योंकि बेगम जो निकली थी उसको हमने अलग रख दिया। अब बचे हुए चार पत्तों में से हम खेल रहे हैं, इन चार बचे हुए पत्तों में बेगम है ही नहीं, तो बेगम निकलेगी कैसे? जो बचे हुए चार पत्ते हैं उनमें बेगम नहीं है, क्योंकि पहला जो बेगम थी वो हमने निकाल के अलग रख दी थी, तो उन चार में बेगम है ही नहीं, तो बेगम निकलेगी ही नहीं, और बेगम निकलेगी नहीं तो उसकी प्रायिकता सिंपल जीरो हो जाएगी। तो आंसर क्या हो जाएगा, जीरो। तो लास्ट वाला पार्ट की प्रायिकता क्या होगी, जीरो। एक बटे चार ना लिख देना, क्योंकि बेगम जो निकाली थी वो अलग रख दी, सिंपल दो या दो चार पत्ते बचे तो जीरो बटे चार इसका आंसर हो जाएगा, मतलब कि जीरो हो जाएगा। क्लियर बात सभी को? यहां तक किसी को कोई समस्या तो नहीं, क्योंकि बेगम हम पहले हटा चुके थे इसलिए उसकी प्रायिकता जीरो हो जाएगी। यहां तक किसी को डाउट तो नहीं? ये बेसिकली वो क्वेश्चंस हो गए जो डायरेक्ट मतलब ये मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में आते हैं, जो इस पर एक क्वेश्चन मिलेगा ही। कभी पत्ते की बात हो रही होगी, कभी बॉल निकालना होगा, कभी सिक्का उछालना होगा, कभी पासा फेंक रहा होगा। अब उन क्वेश्चंस की बात करेंगे जो अलग अलग प्रकार के होते हैं। इस पे एक एक फार्मूला और पढ़ना है कि म्यूजिकल चेयर चल रही है, इसमें कुछ अलग टाइप की घटनाएं दी जाएंगी, कुछ डिफरेंट डिफरेंट घटनाएं दी जाएंगी, इस पर लॉन्ग क्वेश्चन दिए गए, इन क्वेश्चंस की और बात कर लेते हैं, इनको और अच्छे से रिवाइज कर लेते हैं। ठीक, उससे पहले एक काम करते हैं, एक छोटा सा फार्मूला है उसको पहले डिस्कस कर लेते हैं, फिर आगे बात करेंगे। ठीक है, जैसे कि एक फार्मूला होता है कि किसी घटना के होने की प्रायिकता, किसी घटना के होने की प्रायिकता प्लस किसी घटना के होने की प्रायिकता प्लस किसी घटना के ना होने की प्रायिकता, किसी घटना के ना होने की प्रायिकता, दोनों का जो योग होता है वो हमारे पास क्या होता है, वन होता है। कि किसी घटना के होने की प्रायिकता और किसी घटना के ना होने की प्रायिकता का जो योग होता है वो हमारे पास क्या होता है, वो एक के बराबर होता है बेसिकली। फॉर एग्जाम्पल, ये इस बात का मतलब क्या है, ये लाइन का मतलब ये है, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। इस लाइन की अगर हम बात करें, क्वेश्चन इस प्रकार का आता है अगर हम बात करें कि जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हमने मान लो एक सिक्का उछाला, हमने यहाँ से एक घटना लेते हैं, घटना कुछ भी हो सकती है, घटनाएं तो अनंत प्रकार की घटनाएं होती है, तो घटना तो कुछ भी हो सकती है। एक हम बेसिक घटना लेते हैं एक सिक्के उछालने की, कि आपने क्या किया, एक सिक्का उछाला, एक सिक्का उछालना एक घटना है, ठीक, एक सिक्का उछाला। तो इस सिक्के में अगर हम बात करें तो इस एक सिक्का अगर उछाला जाएगा तो दो संभावनाएं हैं, ऐसे एक पासा उछाला जाता है तो छह संभावनाएं होती है, दो पासे उछाले जाते हैं तो छत्तीस संभावनाएं होती है, दो सिक्के उछाले जाते हैं तो चार संभावनाएं आती हैं, मतलब जो टोटल परिणाम आते हैं। अब एक सिक्का उछाला गया तो दो परिणाम आएंगे, ठीक, तो या तो आएगा हेड या आएगा टेल। अगर हम ये लिख लें कि हमारे पास एच जो है वो हेड आने की प्रायिकता को दर्शाता है, मतलब कि चित आने की प्रायिकता को दर्शाता है। एच किसको दर्शा रहा है, चित आने की प्रायिकता। तो आपको पता है कि चित आने की प्रायिकता कितनी हो जाएगी, एक बटे दो हो जाएगी, क्योंकि हेड और टेल टोटल परिणाम दो और आना क्या है हेड एक परिणाम, तो एक बटे दो इसकी टोटल प्रायिकता हो जाएगी। अगर इसी में हम आपसे कह दें, अगली प्रायिकता हम आपसे पूछ दें क्या है, अगर हम अगली बार हम ये लिख दें कि चित आने की ना पर, मतलब चित ना आने की प्रायिकता अगर हम पूछ दें, जैसे चित आने की प्रायिकता एक बटे दो है, चित ना आने की प्रायिकता क्या होगी, ना अगर हम शब्द लगा दें चित ना आने की प्रायिकता, तो चित ना आने की प्रायिकता का मतलब एक प्रकार से यही तो बोल रहा है कि चित्त नहीं आएगा। अगर एक सिक्का उछाला गया है, अगर उसको उछालने के बाद चित्त नहीं आया तो मतलब कि पट आया। चित्त ना आने की प्रायिकता का बेसिक मतलब यही है कि पट आया, इसका मतलब क्या है कि पट आया। और तो इसकी प्रायिकता भी कितनी होती है, एक बटे दो, पट आने की भी प्रायिकता एक बटे दो होती है। तो ऐसे ही हेड चित्त ना आने की प्रायिकता कितनी हो गई, एक बटे दो। इसको हम दर्शाते हैं एच बार से, मतलब जो भी इसको अगर हमने एच माना है तो उसके ऊपर हम बार लगा देते हैं। किसी किसी बुक में अगर डैश लगा हो तो कंफ्यूज ना होना, एच डैश भी लगा देते हैं ऊपर, लेकिन मैक्सिमम केस में आप देखोगे कि एच के ऊपर बार लगा देते हैं। कोई भी घटना है, ये घटना एच ली है, अगर कोई घटना ई होगी तो उसकी ना होने की प्रायिकता को हम कैसे दर्शाएंगे, ई ई बार से, ठीक। अगर कोई घटना के होने की प्रायिकता ई है तो उसके ना होने की प्रायिकता को हम उसके ऊपर बार लगा के क्या करते हैं, दर्शाते हैं। सीधी सी बात ही हो गई। अब यहां पर तुम देख सकते हो कि एच प्लस एच बार जो है वो मिलकर कितना हो रहा है, वो मिलकर एक हो रहा है। मतलब एच क्या है, चित आने की प्रायिकता, एच बार क्या है, चित ना आने की प्रायिकता, दोनों का योग वन हो रहा है। आप इसको आगे पी भी लगा सकते हो, आगे हम ऐसा करते हैं पी लगा देते हैं कि इससे ये समझ में आए कि प्रायिकता की बात हो रही है। ठीक, तो यहाँ से आपको दिख रहा होगा कि हेड आने की प्रायिकता और हेड ना आने की प्रायिकता दोनों का योग हमारे पास क्या होगा, दोनों का योग वन के बराबर होगा। अब यहाँ पर हमने ऐसे एक सिक्के की बात की है, मतलब एक सिक्का उछाला गया। ऐसे अनंत प्रकार की घटनाएँ होती है, हमने एग्जाम्पल के लिए एक लिया है, लेकिन सभी एग्जाम्पल्स में क्या होगा कि उसके होने और ना होने की प्रायिकताओं का योग हमेशा किसके बराबर होगा, एक के बराबर होगा। ये इंपॉर्टेंट कथन है, इसको लिख लेना स्टार मार्क करके कि किसी घटना के होने की प्रायिकता और किसी घटना के ना होने की प्रायिकता का जो योग होता है वो एक के बराबर होता है। वही मैंने इसके माध्यम से समझाया कि अगर सिक्का उछाला जा रहा है तो उस पर या तो हेड आएगा या पट आएगा। जैसे चित्त आने की प्रायिकता अगर एक बट्टे दो है तो चित्त ना आने की प्रायिकता कितनी होगी, वो भी एक बट्टे दो होगी, मतलब कि पट आया होगा, पट का मतलब भी एक बट्टे दो होगी, दोनों का योग एक के बराबर है। ऐसा हो सकता है पासा उछाला जाए तो मैं बोलूं कि पासे पर एक आने की प्रायिकता कितनी है, तो पासे पर अगर हम ये बोले कि पासा अगर उछाला गया है, बात समझो एक बार और शॉर्ट में समझ लेते हैं कि अगर एक पासा उछाला जाता है, ठीक, एक पासा उछाला, उस पे एक आने की प्रायिकता को अगर हम ये लिखें पीई से दर्शाएँ, एक आने की प्रायिकता, तो एक आने की प्रायिकता एक बटे छह लिखेंगे, क्योंकि कुल परिणाम एक पासे में छह होते हैं और उस पे एक आना है मान लो, तो एक बटे छह लिखेंगे। अब अगली प्रायिकता हम ये लिखें कि एक ना आने की प्रायिकता, एक ना आने की प्रायिकता को अगर हम दर्शाएँ, बात समझो अभी क्लियर हो जाएगा, एक ना आने की प्रायिकता को हम ई बार से दर्शा रहे हैं, मतलब उसका उल्टा, एक आने की प्रायिकता एक बटा छह हो गई। अब हम कह रहे हैं एक नहीं आए, एक नहीं आए मतलब कि या तो दो आ जाए या तीन आ जाए या चार आ जाए या पाँच आ जाए या छह आ जाए, तो कितनी संभावना है बची, टोटल परिणाम तो अभी भी छह है क्योंकि एक पासा उछाला जा रहा है, लेकिन एक ना आए तो बचे की पाँच संख्या है, तो वो पाँच में से कोई भी आ जाए तो इसकी प्रायिकता कितनी हो जाएगी, पांच बटे छह। अब आप जोड़ लो एक बटे छह प्लस पांच बटे छह, ये कितना हो जाएगा, छह बटे छह बराबर कितना आ जाएगा, एक। तो आप यहाँ से देख सकते हो कि इसके होने की प्रायिकता पीई और ना होने की प्रायिकता पीई बार, दोनों का योग हमेशा कितना होगा, वन होगा। तो किसी भी घटना, ऐसे अनंत घटनाएँ हो सकती है, ऐसा नहीं है कि एक बटे दो एक बटे दो ही आएगा, यहाँ एक बटे छह ये एक पांच बटे छह, लेकिन फिर भी प्रायिकताओं का योग कितना आएगा, वन। तो बस ये याद रखना, किसी घटना के होने की प्रायिकता और किसी घटना के ना होने की प्रायिकता का योग हमेशा कितना होता है, एक के बराबर होता है। अब इस पर आधारित कुछ क्वेश्चंस बनते हैं, उनकी हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। ये तो बेसिक सी बात हो गई। क्वेश्चन कैसा बनता है, फॉर एग्जाम्पल एक उदाहरण नंबर पाँच लिया है, <coughs> कह रहा है दो खिलाड़ी संगीता और रेशमा टेनिस का एक मैच खेलते हैं। ठीक है, दो खिलाड़ी है हमारे पास, संगीता और रेशमा दो खिलाड़ी। यह ज्ञात है कि संगीता द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता 0.62 है संगीता के द्वारा। अगर संगीता को हम ऐसा करते हैं एस से दर्शा लें और रेशमा को हम आर से दर्शा लें, ठीक, तो संगीता के द्वारा मैच जीतने की जो प्रायिकता दी गई है, मतलब कि पी एस, वो हमारी दी गई जीरो दशमलव छह दो।
कह रहा रेशमा के द्वारा जीतने की प्रायिकता क्या होगी? ये हमें किसके द्वारा दी गई थी? ये हमें दी गई है संगीता के द्वारा, संगीता के द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता, मैच जीतने की प्रायिकता, ठीक, ये हमें दी गई है। कह रहा है कि हमें ये बताना है, क्या बताना है, एक प्रकार से हमें पीआर बताना है कि रेशमा के द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता क्या है। हमें ये बताना है, ये हमारे पास क्या है, रेशमा के द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता, मैच जीतने की प्रायिकता लिखना है, ऐसे प्रॉपर लिखना ताकि स्पष्ट दिखे, समझ में आए कि क्या मतलब है। ठीक, यहां तक बात क्लियर है। पीएस हमें क्वेश्चन में दिया है कि संगीता अगर मैच जीतती है तो उसकी प्रायिकता इतनी है, रेशमा के द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता हमें यहां से पीआर ज्ञात करनी है। अच्छा एक, <coughs> एक बात समझो, अगर रेशमा मैच जीत रही होगी तो इसका मतलब यही है कि संगीता मैच हार रही होगी। तो ये भी तो हम कह सकते हैं कि रेशमा के द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता वो होगी, रेशमा के द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता वो होगी कि संगीता मैच हार जाए, मतलब संगीता के द्वारा मैच ना जीतने की प्रायिकता। ठीक, तो पीएस हमें दिया गया है, अगर हम पीएस बार लिख लें तो सीधी सी बात ये हमारे पास क्या होगा, ये पीआर जो है वो एक्चुअली में हमारे पास किसके बराबर होगा, पीएस बार के। क्यों, बात समझ में आई? क्योंकि पीआर है रेशमा के द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता। ठीक, अगर रेशमा मैच जीत रही होगी, क्योंकि दो ही लोग खिलाड़ी मैच खेल रहे हैं, अगर रेशमा मैच जीत रही होगी तो संगीता हार रही होगी। अगर दो लोग मैच खेल रहे हैं, हम और आप, अगर आप मैच जीत रहे होंगे तो हम हार रहे होंगे, या हम मैच जीत रहे होंगे तो आप हार रहे होंगे। ऐसे ही अगर संगीता के द्वारा मैच जीता जा रहा होगा तो रेशमा हार रही होगी। अब हमें यह बताना है कि रेशमा की मैच जीतने की प्रायिकता, मतलब रेशमा अगर मैच जीत रही होगी तो संगीता मैच हार रही होगी, और संगीता के मैच जीतने की प्रायिकता हमें दी गई है, तो पीएस बार अगर हम निकालें, इसके द्वारा मैच ना जीतने की प्रायिकता वही हमारे पास पीआर होगी। यहां पे हम लिख सकते हैं ये किसके बराबर है, रेशमा के द्वारा ए, संगीता के द्वारा, संगीता के द्वारा मैच हारने की प्रायिकता, मैच हारने की, मैच ना जीतने की प्रायिकता ऐसे लिखते हैं, तो ना शब्द से कंफर्म होगा, मैच ना जीतने की प्रायिकता, मैच ना जीतना मतलब कि हारना ही है। और ये अभी हमने पढ़ा कि मैच जीतने की प्रायिकता मतलब कि पीएस और प्लस पीएस बार बराबर होता है वन। मैच जीतने की प्रायिकता और मैच ना जीतने की प्रायिकता बराबर होती है वन के। पीएस हमें दिया गया है, पीएस हमारे पास कितना है, जीरो दशमलव छह दो। पीएस बार आपको एक प्रकार से यही लिख सकते हो कि ये पीआर के बराबर है, क्योंकि जो अगर रेशमा मैच हार रही होगी, ये संगीता मैच हार रही होगी तो रेशमा जीत रही होगी, तो उसकी जगह हमने पीआर लिख दिया बराबर वन। तो पीआर बराबर कितना हो जाएगा, पीआर बराबर यहां से हो जाएगा वन माइनस ज़ीरो दशमलव छह दो मतलब आ जाएगा ज़ीरो दशमलव तीन आठ। वैसे हम डायरेक्टली भी कर सकते हैं, इतना लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन जब डिटेल में क्वेश्चन लिखोगे तो मार्क्स नहीं कटेगा और प्रॉपर ऐसे ही लिख के आना है। हम ये भी तो हम ये जानते हैं कि अगर दो खिलाड़ी मैच खेल रहे हैं, सीधी बात समझो, मैं अगर डायरेक्ट बताना चाहूँ, दो खिलाड़ी मैच खेल रहे हैं तो पी एस और पी आर, तो दोनों की प्रायिकताओं का योग हमेशा एक के बराबर होगा। अगर दो खिलाड़ी खेल रहे हैं तो दो ही खिलाड़ी है, या तो ये जीतेगा या ये जीतेगा, तो दोनों खिलाड़ियों की प्रायिकताओं का योग वन होगा। एक का हमें दिया है, मान लो पीएस का पीआर का निकालना है तो वन माइनस करके निकाल सकते हैं डायरेक्ट, लेकिन उससे वो चीज अंतर नहीं स्पष्ट होगा, लेकिन इससे डिटेल में चीजें स्पष्ट हो जाएँगी कि कैसे क्या चल रहा है, मतलब क्या है क्वेश्चन का। बात समझ गए सारे लोग इस क्वेश्चन को, कोई डाउट तो नहीं? अब बस पांच छह सात क्वेश्चन बचे हैं मुश्किल से, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन है वो तो क्वेश्चन हमने कर लिए, ये थोड़े यूनिक टाइप के क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, इसलिए मैं ये क्वेश्चन टॉपिक कंप्लीट करा रहा हूं और इसके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए हैं वो मैं सारे कराऊंगा। NCERT ने खुद स्टार मार्क कर रखे हैं, देखना ये देखो टेन के ऊपर स्टार लगा है, ये NCERT ने बुक ने मार्क कर रखा है, मतलब ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, NCERT ने खुद बोल रखा है। ये देखो स्टार मार्क है, ये जिनके ऊपर स्टार मार्क है ना, ये सब स्टार मार्क वाले क्वेश्चन है, ये मैं सारे ही कराऊंगा ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने सारे कवर हो जाए। बस थोड़े से आधे घंटा और लगेगा, सारे फिनिश हो जाएंगे। आसान आसान से है, बस एक बार समझना है। क्लियर हो गई बात सभी को? ये क्वेश्चन सभी को क्लियर है ना, किसी को डाउट तो नहीं? चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सविता और हामिद दो मित्र हैं, ठीक, इसकी क्या प्रायिकता है कि दोनों एक जन्मदिन भिन्न भिन्न हो? अच्छा, दोनों के जन्मदिन भिन्न भिन्न हो। बहुत प्यारा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं स्टार्ट करता हूं पहले पार्ट से। कह रहा है कि सविता और हामिद हमारे पास दो मित्र हैं, इसकी क्या प्रायिकता है कि दोनों के जन्मदिन भिन्न भिन्न हो? अच्छा, मतलब यह है, बात समझो, दो दोस्त हैं, कौन कौन से? सविता और हमीदा। अच्छा, हमीदा है, समिता और सविता और हमीदा हमारे पास दो मित्र है कोई, ठीक। इसने कहा कि दो मित्र जो हैं इसकी क्या प्रायिकता होगी कि दोनों दिन अलग अलग पैदा हो। मतलब ऐसा है कि साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, इसने बात देखो आगे लिखा है लीप का वर्ष लीप ईयर को छोड़कर, क्योंकि लीप ईयर में क्या होता है उनतीस दिन की हमारे पास फरवरी हो जाती है तो तीन सौ छाछठ दिन हो जाते हैं, तो लीप ईयर को छोड़ दो, कह रहा तीन सौ पैंसठ दिन ही लेते हुए चलो, कोई एक्सेप्शनल केस ना लेते हुए चलो, सिंपल तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, ठीक। कह रहा तीन सौ पैंसठ दिन में अगर सविता और हामिदा किसी भी दिन पैदा होते हैं, लेकिन किसी भी दिन पैदा हो जाए लेकिन सेम डे को पैदा ना हो, तीन सौ पैंसठ दिन मान लो ये हमारे पास सविता एक दिन कोई दिन पैदा हो गई, किसी भी दिन पैदा हो गई, जनवरी से लेकर दिसंबर तक किसी भी दिन एक किसी भी महीने में किसी भी दिन पैदा हो गई, तो हमीदा उसी दिन नहीं पैदा होनी चाहिए। यही तो कहा उसने कि दोनों के जन्मदिन भिन्न भिन्न हो, मतलब जन्म डेट जो हो हमारे उनके जन्म का दिन जो हो वो अलग अलग होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि जिस दिन वो पैदा हुई उसी दिन वो पैदा हो जाए।
तो सिंपल सी बात समझो, इसको कैसे लिखेंगे। अब देखो, अगर मान लो कि तुम सविता एक दिन पैदा हो गई, हमें नहीं पता किस दिन पैदा हो गई, वो 365 में से किसी भी दिन पैदा हो सकती है, हो गई मान लो वो। अब हमीदा की हम बात करते हैं, अभी बात समझाएंगे क्यों हम सविता की बात नहीं कर रहे। अब सविता को हमने मान लिया कि 365 दिन थे, उसमें किसी भी दिन पैदा हो गई, कोई दिक्कत नहीं। अब हम हमीदा की बात कर रहे हैं, तो हमीदा के पास कितनी चॉइस बचेगी। देखो हमारे पास probability का फार्मूला क्या होता है, हम प्रायिकता का जो एक्चुअल फार्मूला लिखते हैं वो हमारे पास होता है सर अनुकूल परिणाम, अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम, यही तो लिखते हैं, यही लिखते हैं। फर्स्ट पार्ट की बात करें तो अगर हमीदा के पास हम बात करें, टोटल कुल परिणाम तो 365 दिन है, क्योंकि हमारे पास 365 दिन है हमारे पास। अब सविता हमारी पैदा हो चुकी है, किसी भी दिन पैदा हो गई, दिन में हमें नहीं पता, 365 दिन में किसी भी दिन पैदा हो गई। तो हमीदा के पास कितनी चॉइस बचेगी, सिर्फ 365 में से वो दिन हटा दो जिस दिन सविता पैदा हुई है, बाकी सारे दिन किसी भी दिन पैदा हो सकती है। तो 365 में से एक ही दिन तो हमारी सविता पैदा हुई होगी, तो सविता का वो दिन हटा दो और हमीदा 365 में से वो एक दिन छोड़ के 364 किसी भी दिन पैदा हो सकती है। तो सविता के हमारे पास पैदा होने के पास चॉइस कितनी हो जाएंगी, 364। तो पहले पार्ट का हमारे पास आंसर क्या हो जाएगा, इसका probability का आंसर हो जाएगा, मैं लिख देता हूं पी बराबर लिख देता हूं, पहला पार्ट क्या हो जाएगा तीन सौ चौसठ बटे पैंसठ। समझ में आई बात क्यों? एक इंपॉर्टेंट बात और कि किसी को यह लगे कि सर सविता के बारे में क्यों बात नहीं की, सिर्फ हमीदा के बारे में बात की कि हमीदा 364 में किसी दिन पैदा हो जाए, सविता के बारे में बात नहीं की और 365 में से किसी भी दिन 364 में पैदा हो जाए। हमने हमीदा की ए, सविता की बात इस वजह से नहीं की क्योंकि सविता को हमने मान लिया कि पहले पैदा हुई, तो सविता के पास हमारे पास अभी भी कुल परिणाम तो हमारे पास 365 थे, लेकिन सविता के पास अगर देखो तो चॉइस कितनी थी, उसके पास 365 में से किसी भी दिन पैदा हो सकती थी, तो वो 365 में से किसी भी दिन पैदा हो सकती थी, कुल परिणाम भी 365 थे और वो 365 में से किसी भी दिन पैदा हो सकती थी। गुणा करके ये कितना आ जाता वन, और वन का इस चीज में अगर हम गुणा भी करेंगे तो भी वैल्यू सेम रहेगी, किसी भी चीज का वन से गुणा करोगे तो ये चीज तो बदलेगी नहीं। तो इस वजह से सविता की बात नहीं की गई। इसके पीछे का कॉन्सेप्ट ये है कि सविता को हमने मान लिया कि 365 में से वो किसी भी दिन पैदा हो गई है, किसी भी एक दिन पैदा हो गई है। अब बात आती है हमारे पास हमीदा के पास कि वो उस दिन पैदा ना हो, तो सिर्फ सविता वाला वो एक दिन हमने हटा दिया, बचे 364 दिन, उस 364 में हमने 365 से डिवाइड कर दिया क्योंकि 365 हमारे पास कुल परिणाम है। अब उसके पास चॉइस 364 रह गई, एक चॉइस हट गई जिस दिन सविता पैदा हुई थी। ठीक, बात समझ में आ गई। गुणा एक इस वजह से नहीं दर्शाते क्योंकि सविता के पास जो चॉइस थी वो 365 दिन की चॉइस थी, वो किसी दिन पैदा हो सकती थी। ठीक, हम इसको उल्टा भी सोच सकते हैं कि हमीदा को पहले पैदा हो गई तो वो तीन सौ पैंसठ बटे पैंसठ हो जाएगी, तो सविता दूसरे दिन होगी तो तीन सौ चौसठ बटे तीन सौ पैंसठ हो जाएगी। दोनों बातों का मतलब सेम है। तो आंसर इसका क्या होगा, आंसर इसका हो जाएगा तीन सौ चौसठ बटे तीन सौ पैंसठ। बात क्लियर सभी को? प्यारा क्वेश्चन है, थोड़ा सा लॉजिक लगाना है, बाकी आसान है। दूसरा पार्ट पे चलते हैं।
दूसरे पार्ट में कह रही है, कह रही है अच्छा दोनों का जन्मदिन एक ही दिन हो, तो सीधी सी बात समझो, अगर यहां पर ये कौन सा, ये किसकी probability आ गई कि दोनों का जन्म एक दिन ना हो, तो हमें निकालना है दोनों का जन्म एक दिन हो, ये किस, ये किसकी probability है, दोनों का जन्मदिन भिन्न भिन्न हो, ये किसकी probability आई है, भिन्न भिन्न हो, कि दोनों के जन्मदिन भिन्न भिन्न हो। अब हमें निकालनी किसकी है, हमें निकालनी है कि दोनों का जन्मदिन जो हो वो एक ही दिन हो। ये तो कह रहा है दोनों का जन्मदिन एक ही दिन हो, तो दोनों का जन्मदिन भिन्न भिन्न हो और दोनों का जन्म एक दिन हो, दोनों की प्रायिकताओं का योग वन होगा। होना और ना होना, किसी घटना के होना और ना होने की प्रायिकता का योग एक होता है, अभी हमने पढ़ा। तो अगर हमें पी बार चाहिए, सिंपल हम इसके ऊपर बार लगा लेते हैं, इसको हमने पी से दिखाया था तो पी बार दिखा लेते हैं, वो कितना होगा वन माइनस पी के बराबर, आपको पता है। या फिर एक लाइन हम लिख भी सकते हैं कि पी और प्लस पी बार जो होगा वो हमारे पास क्या होगा, वन के बराबर, और पी बार बराबर आ जाएगा। पी बार हमारे पास है क्या, मैं लिख देता हूं, मैं पी बार लिख देता हूं, दोनों के जन्मदिन भिन्न भिन्न या फिर एक ही दिन हो, यहाँ पे ये लिख सकते हैं दोनों के जन्मदिन जैसा इसमें लिखा है, दोनों के जन्म एक ही दिन हो, एक ही दिन हो, ठीक। पी बार ये है हमारे पास, तो वन माइनस पी हो जाएगा, तो वन माइनस पी मतलब वन माइनस तीन सौ चौसठ बटे तीन सौ पैंसठ, एलसीएम ले लो, तीन सौ पैंसठ माइनस तीन सौ चौसठ करोगे एक बटे तीन सौ पैंसठ आ जाएगा, तो एक बटे तीन सौ पैंसठ इसका आंसर हो जाएगा। बात सबको समझ में आई क्या कहना चाह रहे हैं? पहले पार्ट में इसने कहा था कि दोनों जो व्यक्ति हो, मैं एक बार सुन लो, उसने कहा था कि जो दोनों लोग पैदा हो रहे थे वो अलग अलग दिन पैदा हो रहे थे, भिन्न भिन्न पैदा हो रहे थे, तो मैंने पी वो लिखा और उसको मैंने तीन सौ चौसठ बटे पैंसठ दिखाया। अब दूसरे पार्ट में कोई उसने कहा कि एक ही दिन पैदा हो, तो आपको पता है कि एक भिन्न भिन्न हो और एक दिन हो, दोनों की प्रायिकताओं का योग वन हो जाएगा। तो P प्लस पी बार बराबर हमने वन किया, और पी बार का मतलब था कि दोनों के जन्मदिन एक ही दिन हो, तो इससे हमने वो चीजें हटा दी जिसमें एक दिन नहीं हो रहे थे, और सिंपल आ गया कि एक ही दिन होने की प्रायिकता ये। स्पष्ट है सभी को? चले आगे, वेरी गुड। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये छठा नंबर उदाहरण हो गया। अब हम लोग अगले एक्सरसाइज की बात कर रहे हैं, जो हमारे पास लास्ट एक्सरसाइज है 14.2, उनके क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं, उनके उदाहरण की बात कर रहे हैं। अब अगला एक्सरसाइज का क्वेश्चन से पहले एक उदाहरण का और क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, जितना ये लिखा है गंदा सा उतना ही अच्छा क्वेश्चन है। स्टार इसमें इस मार्क है क्योंकि लैंग्वेज थोड़ी वैसी है, बाकी क्वेश्चन आसान है। कह रहा है एक म्यूजिकल चेयर खेल में, म्यूजिकल चेयर खेल के बारे में पता है आप लोगों ने खेले होंगे, वैसे इस टाइप का नहीं खेला होगा तो कुछ लोगों ने वैसा खेला भी होगा। म्यूजिकल चेयर का मतलब ये होता है कुछ चेयर्स रखी जाती है, ऐसे गोला बना के कुछ चेयर्स रख दी जाती है, ठीक। हम लोग गांव में कुछ डिफरेंट टाइप से खेलते थे, कुछ भी रख लेते थे, ईंटें रख लेते थे, उस पर बैठना होता था। ऐसे आप थोड़ा सा अच्छे लेवल में खेलते हैं तो उसमें क्या होता है कि वो चेयर्स रख लेते हैं, चेयर्स रख लिए और एक साउंड बजाते हैं, म्यूजिक एक बजाते हैं, ठीक। और जब वो म्यूजिक बजता है तो जैसे पांच लोग दौड़ रहे हैं उस चेयर के आसपास, तो चेयर कितनी होगी, चार। हमेशा मतलब लोग जो होंगे वो एक ज्यादा होता है, मतलब जितनी चेयर है उससे एक लोग ज्यादा होगा। तो इधर म्यूजिक बजता है, फिर म्यूजिक जैसे ही बंद होता है तो चेयर्स पे बैठना होता है, तो हमेशा एक आदमी बाहर होता चला जाता है, तो लास्ट में जो बचता है वही जीतता है। ऐसा कुछ फिलहाल में गेम होता है, ऐसा कुछ मतलब उसका यूज नहीं, मतलब बता दिया कि आपको पता होना चाहिए क्या मतलब है। एक म्यूजिकल चेयर गेम खेला जा रहा था, जो महिला संगीत बजा रही थी उसे सलाह दी गई थी। अच्छा, जो बजा रहा था, जो गाना चला रहा था, उसे यह सलाह दी गई थी कि वह संगीत प्रारंभ करने के दो मिनट के अंदर कभी भी संगीत बंद कर दे। मतलब यह था कि जो ऐसा है कि जब वो दौड़ रहे होंगे तो दो मिनट का मौका होगा उस महिला के पास कि दो मिनट के अंदर ही उस संगीत को बंद करे ताकि वो लोग बैठे। ऐसा नहीं कि वो चलता ही रहे संगीत तो दौड़ ही रहे वो लोग। दो मिनट का टाइम था कि दो मिनट के अंदर वो कभी भी बंद कर सकती है। दौड़ना स्टार्ट किया, उसके बाद दो मिनट के अंदर में मैक्सिमम दो मिनट तक चलेगा, उसके बाद वो बंद हो जाएगा, ठीक। बंद कर दे तो उसके बाद कह रहा है तो इसकी क्या प्रायिकता है कि संगीत प्रारंभ होने के पहले आधे मिनट के अंदर बंद हो जाए। अच्छा समझो, बात कह रहा है, मैं प्रायिकता का फार्मूला हम लोग लिखते हैं, प्रायिकता बराबर हम लोग क्या लिखते हैं, प्रायिकता बराबर हम लिखते हैं अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। देखो यहां पर कुल परिणाम कितना है, कुल परिणाम मतलब कि टोटल उसके पास संभावना टाइम कितना है, दो मिनट का उसके पास टाइम है कि दो मिनट के अंदर वो कभी भी बंद कर सकती है। वो आधे मिनट पे, वो एक मिनट पे, वो डेढ़ मिनट पे, वो सवा दो मिनट, सवा दो मिनट पे तो नहीं जाएगी, पौने दो मिनट बोल सकते हैं। कुल परिणाम जो उसके पास है टोटल उसके पास कितनी है, वो दो मिनट का है कि दो मिनट के अंदर कभी भी बंद कर ले। उसके बाद उसने कहा कि जो संगीत प्रारंभ होने के पहले आधे मिनट में बंद करने की क्या संभावना, तो अनुकूल परिणाम क्या हो गया, वो आधा मिनट, दो मिनट टोटल टाइम है और आधा मिनट के अंदर उसे बंद करना है। कह रहा है उस बात की हमें संभावना या प्रायिकता बतानी है कि संगीत प्रारंभ होने के पहले आधे मिनट के अंदर बंद हो जाएगा। तो आधे मिनट के अंदर बंद हो जाए तो बटे हमारे पास अनुकूल परिणाम में क्या आ जाएगा, ये आधा मिनट। आधा मिनट हमारा अनुकूल परिणाम है जिसमें बंद होना चाहिए। टोटल हमारे पास टाइम दो मिनट है, यही इसका आंसर है। दो ऊपर चला जाएगा तो एक बटे चार आ जाएगा, प्रायिकता एक बटे चार है। क्वेश्चन आसान है, एक लाइन का क्वेश्चन है, बस थोड़ी लैंग्वेज कंफ्यूजिंग लगती है, इस वजह से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए स्टार मार्क कर रखा है उसने कि क्वेश्चन आपको पता है कि दो मिनट कुल परिणाम था, अनुकूल परिणाम हमारे पास आधा मिनट है, एक बटे चार इसका राइट आंसर है। क्लियर? चले आगे, सिंपल है क्वेश्चन, वैसे कोई दिक्कत नहीं।
अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, ग्यारहवां क्वेश्चन। ये थोड़ा प्यारा क्वेश्चन है, कुछ नया सीखने को मिलेगा, स्टार भी मार्क है इस पे भी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हम भी स्टार एक मार्क कर देते हैं। क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि एक लापता हेलीकॉप्टर के बारे में सूचना मिलती है, ठीक, एक हेलीकॉप्टर लापता हुआ है, उसके बारे में एक सूचना मिलती है कि वह आकृति 14.2, ये आकृति 14.2 ये क्वेश्चन में गिवन है, में दर्शाए आयताकार क्षेत्र में कहीं गिर गया। ये आयताकार क्षेत्र दिख रहा है, ये आयताकार क्षेत्र है, इसमें कहीं हेलीकॉप्टर हमारा गिर गया है। अब इसके आगे कह रहा है इसकी क्या प्रायिकता है कि वह आकृति में दर्शाई गई झील में गिरा है। अच्छा, आकृति में जो दर्शाई गई झील में जो गिरा है, ये मैं बात बताना है कि इसकी क्या संभावना है कि ये इस आकृति में दर्शाई गई जो ये साइड में झील है, ये दिख रही है ना सभी को, ये लेक, लेक मतलब कि झील, तो इस झील में गिरा है, इसकी क्या संभावना है, ये हमें यहां से बताना है। वैसे क्वेश्चन आसान है, आप कर लोगे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं। ये झील जो है इसमें गिरा है, इसकी बात की क्या संभावना है, इसकी क्या प्रायिकता है। देखो फिर से वही बात, हमारे पास फार्मूला लगाना है। फार्मूला कैसे लगेगा? फार्मूला वही लगेगा कि प्रायिकता बराबर सर होता है अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। अच्छा, यहां पर अनुकूल परिणाम हमारे पास क्या होगा? अनुकूल परिणाम हमें कहां पे बताना है? हमें बताना है कि झील में गिरा हो, तो अनुकूल परिणाम हमारा झील है और कुल परिणाम हमारे पास पूरा ही आयताकार शेप है कि इस पूरे आयताकार में कहीं गिरा है, ये तो हमें पता है, लेकिन जहां पे हमें पता करना है वो है लेक, कि क्या संभावना है कि लेक में गिरा हो। तो अनुकूल हमारे पक्ष में क्या है? लेक मतलब कि झील, तो हमारे पक्ष में है झील का परिणाम और कुल परिणाम या आयताकार पूरा हमारे पास एरिया हो जाएगा। तो झील का एरिया निकाल लो, बटे में कुल एरिया लगा दो, आंसर आ जाएगा। लंबाई चौड़ाई सारी चीज दी गई है, देखो कैसे। अब आपको पता है कि टोटल ये नौ है, ये हमारे पास साढ़े चार है, दिख रहा है ना, ये नौ है, ये साढ़े चार है। तो कुल परिणाम में हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखते हैं हम प्रायिकता, इसको हमने अगर पी से दर्शाते तो पी बराबर क्या हो जाएगा, कुल परिणाम। कुल परिणाम में मतलब पूरा आयताकार, यहाँ पे हम लिख देते हैं एक बार, ऐसा ऐसा करते हैं, लिख देते हैं प्रायिकता। कुल परिणाम में क्या आ जाएगा, आयताकार क्षेत्रफल, आयताकार क्षेत्रफल, क्षेत्रफल ही में गिरेगा। अब एरिया हमें यहां बताना पड़ेगा, सिंपल एरिया की बात करनी पड़ेगी, तो इस आयताकार क्षेत्रफल ले लो, ऊपर झील का क्षेत्रफल ले लो, झील का क्षेत्रफल, ठीक, आयताकार क्षेत्रफल बटे झील का क्षेत्रफल हमारे पास क्या हो जाएगा, यहां पर इसका आंसर बनेगा। ठीक, अब बात करते हैं तो P बराबर क्या हो जाएगा, आयताकार क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, आयताकार क्षेत्रफल है सर, इसकी लंबाई तो टोटल है हमारे पास नौ और चौड़ाई है साढ़े चार, अच्छा झील का कैसे निकलेगा? झील में देखो, झील का देखो हमें दिया नहीं गया था, लेकिन निकाल लोगे। तुम्हारे पास ये टोटल नौ है, ये छह है, तो ये कितनी हो जाएगी? तीन। ये तीन किलोमीटर की झील हो जाएगी इधर, ठीक, क्योंकि टोटल नौ था, ये छह है तो ये तीन बची। ऐसे ये हमारे पास टोटल साढ़े चार है, ये देखो साढ़े चार है, ये दो है, तो ये कितनी बची? ढाई। ढाई और दो मिलकर साढ़े चार हो जाएगा, ये ढाई किलोमीटर बची। तो ये भी आयताकार है, तो ये भी आयताकार है, तो इसका भी क्षेत्रफल क्या होगा? लंबाई गुणे चौड़ाई, ये भी ढाई, इधर भी ढाई, इधर तीन, इधर तीन, तो इसका भी लंबाई गुणे चौड़ाई हो जाएगा। तो ये हो गया हमारे पास तीन गुणे दो दशमलव पांच, दशमलव से दशमलव हट गया, तीन त्रिका नौ हो गया, ठीक, पचम पच्चीस, पांच नौ पैंतालीस हो गया, बस पांच बटे सत्ताईस हो जाएगा, और तो कुछ है नहीं। पांच बटे सत्ताईस इज द राइट आंसर. इसकी प्रायिकता कितनी आ जाएगी? पांच बटे सत्ताईस, ऊपर बचेगा पांच, नीचे बचेगा नौ का अठारह, नौ तीन सत्ताईस, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन आसान है वैसे, देखने में थोड़ा सा वैसा है, कुछ नई चीजें हैं कि कैसे पता लगेगा इसमें प्रायिकता का क्या उपयोग है, वो उपयोग तुम्हें समझ में आ रहा है, प्रायिकता की संभावना यहां पर तुम्हें चांस नजर आ रहे हैं, ठीक है। चले आगे, बढ़िया क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, ये भी प्यारा क्वेश्चन है, सत्रह नंबर, एक नए टाइप का क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन भी बनता है, स्टार मार्क करो इसे भी। कह रहा है कि 20 बल्बों के एक समूह में चार बल्ब खराब है। अच्छा, हमारे पास टोटल कितने बल्ब हैं? ऐसे केस में आपको ऐसे ही लिखना है, आप ऐसे लिखोगे कि 20 बल्ब थे, इस 20 बल्ब में कह रहा है कि हमारे पास चार बल्ब खराब है, चार हमारे पास खराब बल्ब है, ठीक, चार खराब बल्ब है। अगर 20 में चार खराब है मतलब कि 16 अच्छे बल्ब है, ठीक, सीधी सी बात है, चार खराब है तो 16 अच्छे हैं। ये बात हमें अपने कॉमन सेंस से हम बता सकते हैं कि सर अगर 20 बल्ब है तो चार उसमें अगर खराब है तो 16 सीधी बात है कि अच्छे होंगे। कह रहा है इस समूह में से एक बल्ब यादृच्छिक निकाला जाता है, एक बल्ब उसने रैंडमली निकाल लिया, अचानक से उसने 20 बल्ब ऐसे मान लो एक पोल्ट्री में थे, उससे एक बल्ब उसने निकाला। अब कह रहा है इसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि यह बल्ब खराब होगा। पहले पार्ट की हम बात करते हैं। कह रहे हैं इसकी क्या प्रायिकता है कि यह बल्ब हमारे पास खराब होगा, पी से इसकी हम प्रायिकता को दर्शाते हैं। टोटल बल्ब हमारे पास कुल परिणाम कितने हैं, 20, और कह रहा बल्ब खराब होगा तो खराब बल्ब है चार, चार बटे बीस हो गया सीधा आंसर। चार बटे बीस मतलब कि चार पंचे बीस, एक बटे पांच इसका राइट आंसर हो गया, ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं। कुल बल्ब हमारे पास 20, अनुकूल परिणाम खराब परिणाम में हमारे पास, क्योंकि हमें खराब चाहिए, बल्ब खराब है, चार है खराब तो चार बटे बीस, सिंपल सा आंसर हो गया। दूसरे पार्ट की बात करते हैं। दूसरे पार्ट में कह रहा है कि मान लीजिए कि निकाला गया बल्ब खराब नहीं था। अच्छा, अब उसने कहा कि निकाला जो बल्ब आपने रैंडमली एक बल्ब जो अभी पहले पार्ट में निकाला था, मान लीजिए पहले पार्ट के अनुसार कह रहा है, मान लीजिए फर्स्ट में जो निकाला गया बल्ब था, जो आपने पहले बल्ब निकाला था वो खराब नहीं था। खराब नहीं था मतलब कि अच्छा था, सीधी सी बात ये। मतलब कि सेकेंड केस लिए के लिए अगर सिनेरियो समझा जाए, ये अगर फर्स्ट केस का सिनेरियो हो गया तो सेकेंड केस में सिनेरियो ये हो गया कि आपके पास अब एक बल्ब तुमने निकाला, यही तो कहा उसने कि बल्ब निकाला गया और बल्ब खराब नहीं था और ना ही उसे दोबारा बल्बों के साथ मिलाया जाता है। मतलब जब तुमने बल्ब ऐसे निकाला और वो तुमने देखा कि खराब नहीं है, मतलब कि बल्ब अच्छा था, और उसको तुमने दोबारा वहां नहीं रखा, उसको अलग कर लिया, मतलब कि हमारे पास अब बल्ब कितने बचे, 19 बल्ब, क्योंकि एक बल्ब तो हमने निकाल लिया। लेकिन हमें यह भी पता है सर कि बल्ब जो हमने निकाला है वो खराब नहीं है, मतलब कि खराब वाले चारों अभी वहीं पे है, खराब वाले चारों बल्ब अभी हमारे पास कहां पे पड़े, उसी पोल्ट्री में पड़े। लेकिन जो हमने बल्ब निकाला था वो अच्छा था, मतलब कि 15 बल्ब हमारे पास अब अच्छे वाले बचे हैं, क्योंकि अच्छा वाला एक हमने निकाल लिया और उसे हमने वापस नहीं रखा। अगर वापस नहीं रखा तो बल्ब हमारे पास अच्छे वाले कितने बचे हैं, 15, क्योंकि पहले 16 थे, एक बल्ब हमने अच्छा वाला निकाल लिया। तो कह रहा है अब बात बताओ आगे, अब शेष बल्बों में एक बल्ब अच्छा निकाल, एक बल्ब निकाला जाता है। अब जो बचे हुए बल्ब बचे हैं, बचे हुए बल्ब का मतलब एक बल्ब जब तुमने निकाल लिया वो अच्छा था, उसको तुमने हटा दिया, खराब नहीं था मतलब अच्छा था, उसको हटा दिया। अब जो शेष 19 बल्ब बचे उससे तुमने एक बल्ब यादृच्छिक निकाला, तो इसकी क्या प्रायिकता है कि वह बल्ब खराब नहीं होगा। अब उसकी प्रायिकता बतानी है कि वो खराब नहीं होगा। अब हमारे पास टोटल परिणाम कितने हैं, इसकी प्रायिकता को भी हम ऐसे पी से ही दिखा ले रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारे पास टोटल परिणाम 19 बचे, क्योंकि अब बल्ब हमारे पास 19 है। लेकिन अब कह रहा है कि जो यह बल्ब निकाला गया वो खराब नहीं है। अगर वो बल्ब खराब नहीं है, इस बात का मतलब है कि बल्ब अच्छा है। अगर वो बल्ब खराब नहीं है मतलब कि बल्ब कैसा है, अच्छा है। अगर बल्ब अच्छा है तो अच्छे बल्ब हैं कितने, अब 15 बचे, 16 नहीं लिख लेना क्योंकि एक अच्छा बल्ब हम हटा चुके हैं, तो कितने बचे हैं, 15, तो पंद्रह बटे उन्नीस इज द राइट आंसर. अच्छा क्वेश्चन था ये, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि पहले एक बल्ब कम करना है बीच में से, वो 19 बचेगा, और जो बल्ब कम होगा वो अच्छा वाला बल्ब कम होगा, क्योंकि उसने कहा था वो खराब नहीं, खराब नहीं है तो अच्छा वाला कम हुआ, तो 16 बल्ब थे वो भी 15 बचे, तो पंद्रह बटे उन्नीस हो जाएगा अच्छे बल्ब की निकलने की प्रायिकता। समझ गए, ठीक है, क्लियर है सभी को ये क्वेश्चन। चले आगे, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन अठारहवां, दो क्वेश्चन बाकी है, एक ये क्वेश्चन एक ये क्वेश्चन, बस दो ही क्वेश्चन बाकी है। 10 मिनट और रुको, बस अभी सारा पूरा चैप्टर अपना फिनिश होता है डिटेल में, प्रॉपर आपका रिवीजन के साथ ये चैप्टर खत्म होगा, परेशान नहीं हो। अठारहवां क्वेश्चन देखो क्या कह रहे हैं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं करा दूंगा क्लास में, और सारी वन शॉट्स में मैंने यही किया है कि सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही कराए हैं जो पिछले कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे गए हैं 5-10 साल में, तो वो मैंने सारे लॉन्ग क्वेश्चंस मैंने वन शॉट के माध्यम से आपको कराए। तो प्रॉपर आप इन वन शॉट्स को कंप्लीट कीजिए। जिसने भी जो चैप्टर पिछला नहीं भी कंप्लीट किया है उसको आप टाइम निकालिए और प्रॉपर उसे कंप्लीट करिए, और मुझे कमेंट करके जरूर उसमें लास्ट में बताना कि आपको कैसा लगा है वन शॉट, ठीक। सारे लोग कमेंट जरूर किया करो, मुझे जरूर पढ़ता हूँ सभी के कमेंट। कह रहा है एक पेटी में 90 डिस्क है, ठीक, एक पेटी है, उसमें कोई नब्बे डिस्क है। डिस्क मतलब समझ रहे हो, सीडी कैसेट है, कोई दिक्कत नहीं, डिस्क है एक प्रकार से, ठीक। अब वो कह रहा है कि जिन पर एक से नब्बे तक की संख्याएं अंकित है। अच्छा, उसमें एक से नब्बे तक की पूरी संख्याएं अंकित है और नब्बे डिस्क है, तो एक नंबर की, फिर दो नंबर की, तीन नंबर की, चार, ऐसे नब्बे हमारे पास डिस्क है। यदि इस पेटी में से एक डिस्क यादृच्छा निकाली जाती है, हमने पेटी में से एक डिस्क निकाली, तो इसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए। क्या प्रायिकता ज्ञात करनी है कि इस डिस्क पर अंकित होगी, क्या प्रायिकता ज्ञात कीजिए कि इस डिस्क पर अंकित होगी क्या दो अंकों की एक संख्या। अच्छा, कहने का मतलब यह है कि जब वो डिस्क जो रखी थी पेटी में से, उससे जब तुमने एक डिस्क यादृच्छा ऐसे निकाली तो उस डिस्क पे जो नंबर लिखा था वो दो अंक का था। जब तुमने डिस्क निकाली तो उस पर दो अंक का नंबर लिखा था, इसकी क्या प्रायिकता है? और अंक कितने अंकित है? एक से नब्बे तक के अंकित है। अच्छा, दो अंक के अगर अंकित होंगे नंबर, पहले पार्ट की अगर हम बात करें तो अगर एक से नब्बे तक चलो, तुम सोचो एक से नब्बे तक चलो तो तुम्हें दो अंक कहां से प्रारंभ होगा? एक से नौ तक तो सिंपल एक अंक होगा, दस से दूसरा दो अंक वाली तुम्हें संख्याएं मिलने लगेंगी। तो पहली संख्या तुम्हें दस मिलेगी, ऐसे फिर ग्यारह, आगे बारह, आगे सारे संख्याएं तुम्हें दो अंक की ही मिलेंगी नब्बे तक पहुंचते पहुंचते। आप दस, पहली संख्या क्या मिलेगी जब आप दस पे पहुंचेंगे, उसके बाद सारी नब्बे तक चलोगे, सारी दो अंक की ही संख्या मिलेंगी। नब्बे तक लिखी है क्योंकि एक से नब्बे तक लिखा है, एक से नौ तक केवल ऐसी संख्याएं होंगी जिसपे केवल कैसी होंगी, जिसपे एक अंक की संख्या होगी। तो मतलब कि बेसिकली नब्बे से अगर हम वो नौ अंक हटा दें तो हमें इक्यासी ऐसी संख्याएं मिल जाएंगी, क्योंकि टोटल नब्बे, उससे एक से नौ तक के नौ अंक हटा दो तो इक्यासी ऐसी संख्याएं होंगी जिन पर दो अंक लिखा होगा, दस, ग्यारह, बारह, ऐसी कितनी संख्या हो जाएंगी, इक्यासी संख्याएं हो जाएंगी। हमें दो अंक की संख्या की प्रायिकता बतानी पहले पार्ट में, तो पी से अगर इसे दर्शाएं तो कुल परिणाम हमारे पास नब्बे है, क्योंकि नब्बे डिस्क है, एक से नब्बे तक डिस्क है मतलब नब्बे परिणाम है। कुल परिणाम कितने हैं, नब्बे। और हमारे पास हमारे पक्ष में कितने परिणाम है, पक्ष में अगर हमारे परिणाम देखे जाए मतलब अनुकूल परिणाम जो है ये हमारे पास कितनी है, ये इक्यासी संख्या है। कितनी है, इक्यासी संख्या, दस से लेके नब्बे तक। तो हमारे पास यहां ऊपर कितना आ जाएगा अनुकूल परिणाम में, इक्यासी। तो नौ नवा इक्यासी, नौ दाम नब्बे, मतलब जीरो दशमलव नौ इसकी क्या हो जाएगी, प्रायिकता हो जाएगी। बात क्लियर हुई सभी को? कोई डाउट, कोई समस्या तो नहीं लग रही किसी को? सिंपल सी बात है कि दो अंक की उसे संख्या चाहिए था, टोटल तो नब्बे, कुल परिणाम तो नब्बे होंगे क्योंकि एक से नब्बे तक की संख्याएं हैं, और आप जब बॉक्स में हाथ डालते हो तो आपको नब्बे सीडी उसमें दिखती है कि नब्बे हैं, तो कुल परिणाम नब्बे है, लेकिन हमें इक्यासी में से कोई एक चाहिए क्योंकि दो अंक वाली चाहिए, तो इक्यासी बटे नब्बे। दूसरे पार्ट की बात करते हैं। दूसरे पार्ट में कह रहा है कि एक पूर्ण वर्ग संख्या हो। अच्छा, मतलब जब तुमने डिस्क का नंबर, डिस्क नब्बे जो डिस्क लिखी थी उससे जब तुमने डिस्क उठाई तो एक पूर्ण वर्ग संख्या है। पूर्ण वर्ग संख्या मतलब कि जैसे एक है, क्योंकि अब एक से नब्बे तक की पूरी बात हो रही है, ऐसा ना समझना कि दस से बात हो रही है। सेकेंड पार्ट में कह रहा है एक पूर्ण वर्ग संख्या हो, तो नब्बे डिस्क में तो पूरी रखी है, सारी रखी है, तो पूर्ण संख्या मतलब एक होगी, पूर्ण वर्ग है, एक का स्क्वायर एक ही होता है, दो का स्क्वायर चार होता है, तो दो का स्क्वायर मतलब कि चार एक पूर्ण वर्ग संख्या है। फिर नौ, फिर हमारे पास ऐसे ही कितनी हो जाएगी, नौ के बाद हमारे पास चार सोलह, फिर पच्चीस, मतलब कि ऐसे केस बनेंगे। देखो पहली पूर्ण वर्ग संख्या एक, फिर दो का स्क्वायर मतलब कि चार पूर्ण वर्ग संख्या है, फिर नौ है, नौ के बाद तीन का स्क्वायर के बाद चार का स्क्वायर सोलह, फिर ऐसे पच्चीस, फिर छत्तीस, छत्तीस के बाद कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन, उनचास, सात का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर चौसठ, नौ का स्क्वायर इक्यासी, दस का स्क्वायर सौ हो जाएगा। दस का नहीं लेंगे क्योंकि नब्बे तक ही संख्याएं लेनी है, तो नौ के स्क्वायर तक जाएंगे। एक का स्क्वायर दो का, तीन का, चार का, पांच का, छह का, सात का, आठ का, नौ का स्क्वायर। ये सारी पूर्ण वर्ग संख्याएं, सारी पूर्ण वर्ग संख्याएं एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ। तो इसके मतलब है इसकी प्रायिकता कितनी हो जाएगी, पी बराबर अगर इसकी प्रायिकता अगर हम लिखें तो सर इसमें टोटल परिणाम तो अभी भी हमारे पास नब्बे, एक से नब्बे तक, लेकिन हमारे पक्ष में कितनी है दो, दो चार, दो छह, दो आठ, एक नौ। तो नौ बटे नब्बे मतलब कि एक बटे दस मतलब जीरो दशमलव एक, ठीक, यही तो होगी, जीरो दशमलव एक इसकी प्रायिकता हो जाएगी। ये हो गया दूसरा पार्ट। अब चलते हैं तीसरे पार्ट पर। तीसरे पार्ट में कह रहा है, तीसरे पार्ट में कह रहा है पांच से विभाज्य संख्या है, तो एक से नब्बे के बीच में पांच से विभाज्य संख्याएं कौन कौन सी होंगी, पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, पांच का पहाड़ा पढ़ लो एक प्रकार से, चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन, साठ, पैंसठ, सत्तर, पचहत्तर, अस्सी, पचासी, नब्बे, इतनी होंगी, और तो कोई नहीं लग रही। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, अठारह संख्याएं ऐसी होंगी जो पांच से विभाजित होंगी। तो अठारह अनुकूल परिणाम है, प्रायिकता वही होगी कि कुल परिणाम हमारे पास नब्बे है, अनुकूल परिणाम हमारे पास अठारह है, तो अठारह पंचे नब्बे, एक बटे पांच इसकी प्रायिकता आ जाएगी। सिंपल, एक बटे पांच इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है ये क्वेश्चन? तीन पार्ट में था, अच्छा क्वेश्चन था, प्यारा क्वेश्चन था, कुछ नया सीखने का था, तो उस प्रकार से इस क्वेश्चन को किया जाएगा। अंतिम क्वेश्चन एक बचता है, उसको और फिनिश कर लेते हैं। बीस नंबर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, लेकिन आसान है, कुछ भी ऐसा नहीं है। सेम उसी पैटर्न का है लगभग जो झील वाला एक क्वेश्चन हम लोगों ने किया था, उसी पैटर्न का एक क्वेश्चन हमारे एक्सरसाइज में बीस नंबर दिया गया है। कह रहा है कि मान लीजिए एक पासे को इस आकृति चौदह दशमलव छह में दर्शाए गए आयताकार में यादृच्छिक रूप से गिराया जाता है। मतलब यह है कि हमारे पास एक पासा है और पासे को हमने क्या किया, इस आयताकार जो ये शेप है जिसकी हमारे पास ये दो मीटर की चौड़ाई और तीन मीटर की लंबाई है, इस पर हम फेंकते हैं। इसी पासे के मतलब इसी आयताकार शेप के अंदर ही वो पासा रहना चाहिए, यही बात कह रहा है। तो क्या पर, कि, कि इसकी क्या प्रायिकता है कि वह पासा एक मिलीमीटर एक मीटर व्यास वाले वृत्त पर अंदर गिरेगा।
कुल परिणाम में हमारे पास ये आयताकार सेफ है कि आपने पासा फेंकना है, वो इस आयताकार सेफ में रहना चाहिए। ये तो कुल परिणाम है, इसी में हम फेंक रहे हैं। यादृच्छिक कहां फेंक रहे हैं? इस आयताकार सेफ में। अब वो प्रायिकता उस चीज की पूछ रहा है कि इस आयताकार सेफ में जो एक मीटर व्यास वाला ये तुम्हारे पास जो एक ये वृत्त है ना, ये एक मीटर व्यास का जो तुम्हारे पास ये वृत्त है, ये हमारे पास क्या दिया गया, पूरा दिया गया एक मीटर, ये हमारे पास व्यास है, ये इसका व्यास दिया गया। एक मीटर व्यास वाले इस वृत्त में अगर वो गिरेगा तो इसकी क्या प्रायिकता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, आप कैसे करोगे, वही काम करोगे। आपको पता है कि सर हम लिखते हैं प्रायिकता बराबर कुल परिणाम, अरे अनुकूल परिणाम और बटे का होता है कुल परिणाम। ठीक, अब यहां पर अगर हम देखें तो हमारे पास कुल परिणाम क्या है, कुल परिणाम है तुम्हारे पास आयताकार क्षेत्रफल जो है, ये हमारे पास आयताकार क्षेत्रफल है, आयताकार क्षेत्रफल। और अनुकूल जिसमें हमें चाहिए वो हमारे पास है एक मीटर व्यास वाले वृत्त, तो वृत्त का क्षेत्रफल हमारे पास क्या है, अनुकूल परिणाम में है। दोनों के क्षेत्रफल का बस फार्मूला लगाना है, आपको पता है। वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, आयताकार क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, सब कुछ पता है ना। देखो आयताकार इसका व्यास तुम्हें पता है तो तुम यहां से लिख सकते हो कि इसका जो हमारे पास त्रिज्या होगी वो इसकी आधी होगी, मतलब एक बटे दो मीटर होगी। एक मीटर का हमारे पास व्यास है तो एक दो, एक बटे दो मीटर इसका क्या हो जाएगा हमारे पास, इसका त्रिज्या हो जाएगी, सीधी सी बात, आधी उसकी फार्मूला लगा दो। तो यहां से हो जाएगा, मैं p बराबर लिख लेता हूं, ये हो गया पाई, पाई लिखना कोई भी दिक्कत नहीं है, पाई लिख दो या बाईस बटे सात लिख लो, इसको सॉल्व कर लेना भाई। आर स्क्वायर हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच या एक बटे दो, एक बटे दो लिख लो, एक बटे दो गुणे एक बटे दो, और बटे में है हमारे पास लंबाई गुणे चौड़ाई, लंबाई हमारे पास है दो गुणे तीन। इसको सॉल्व कर लेना जितना सॉल्व हो जाए तुम्हारे पास। इसको काट लेना ग्यारह, ये हमारे पास हो गया पी बराबर ग्यारह बटे चौदह और बटे तीन दूना छः, ठीक। तो यहाँ से पी बराबर कितना आ जाएगा, ग्यारह बटे चौदह, छः चौको चौबीस, छः कम छः दो आठ, चौ छः चौरासी, ग्यारह बटे चौरासी इसकी आंसर हो जाएगा। ठीक, क्लियर, यही आएगा। ऊपर मैंने क्या किया, देखो पाई की वैल्यू रख दी, पाई आर स्क्वायर होता है वृत्त का क्षेत्रफल, तो पाई आर स्क्वायर, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर त्रिज्या है एक बटे दो गुणे एक बटे दो हो गई, नीचे लंबाई हमारे पास दो मीटर और तीन मीटर है आयताकार की, तो दो तीन छह हो गए, ये दो से इसको काट दिया ग्यारह, तो ग्यारह बटे सात दूना चौदह, चौ छंग चौरासी, तो ग्यारह बटे चौरासी इसकी प्रायिकता आ जाएगी। ठीक है, क्लियर, कैलकुलेशन चेक कर लेना, बाकी इतना ही था।
तो ये हमारे पास प्रायिकता पर आधारित हमने One Shot अपना कंप्लीट कर लिया है। इस पर जितने भी क्वेश्चन मैक्सिमम बन सकते थे मैंने सारे टाइप के क्वेश्चन करा दिए, ज़्यादा बड़े नहीं थे। तो मैंने अगर ये इतने क्वेश्चन तुम कर लोगे ना तो आप एक्सरसाइज का एक एक क्वेश्चन कर लोगे, बस इन क्वेश्चंस को मन से कर लो। आप फिर किसी भी बुक से पढ़ रहे हो, मैं ये नहीं कह रहा कि मैंने NCERT कराया, आपने NCERT अगर ये वाले क्वेश्चंस लगा लिए तो आपके किसी बोर्ड में हो सकता है, स्कूल में आपके, आप एमपी बोर्ड से पढ़ रहे हो, आप बिहार बोर्ड से पढ़ रहे हो, आप राजस्थान बोर्ड से पढ़ रहे हो, छत्तीसगढ़ बोर्ड से पढ़ रहे हो, झारखंड बोर्ड से पढ़ रहे हो, अलग अलग बोर्ड के बच्चे होंगे। तो जैसे यूपी बोर्ड में तो ये चली रही है, राजस्थान बोर्ड भी NCERT फॉलो करता है, एमपी बोर्ड भी फॉलो करता है। आप बिहार बोर्ड या किसी भी बोर्ड से पढ़ रहे हो वहां भी NCERT के ही पैटर्न फॉलो होते हैं, इसलिए परेशान ना होना कि सर NCERT है या ऐसा हमारी बुक है या ऐसा कुछ ना सोचना। अगर ये क्वेश्चन कर रहे हो तो वो क्वेश्चन आराम से ही कर लोगे, क्वेश्चन कुछ अलग नहीं है। तो सारे लोग इन क्वेश्चंस को ट्राई करना, प्रॉपर इसको रिवीजन के तौर पर लेना, आप एक बार में ही लेक्चर रिवीज इसको रिवाइज करने की कोशिश करना ताकि आपकी अच्छी से आदत हो सके कि आपको कैसे एग्जाम में बैठना है। ठीक है, तो अपना आज का लास्ट One Shot था। अब हम लोग लाइव क्लास में तो अभी मिलते रहेंगे और क्लासेस अपनी बढ़ती रहेंगी, तो लाइव क्लासेस हम लोग ऐसे ही करते रहेंगे अभी जब तक आपके एग्जाम पूरे फिनिश नहीं हो जाते, जब तक अपनी तैयारी जो होती है एकदम हंड्रेड परसेंट की नहीं हो जाएगी। हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड की हम लोग तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए बिल्कुल परेशान ना हो कि सात चालीस पचास साठ नंबर के लिए लड़ रहे हैं, इसलिए मैं डिटेल में सारी चीज़ें आपको करा रहा हूँ। तो इन चैप्टर्स को प्रॉपर आप रिवाइज करिए और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपने सारे One Shot देख लिए और आपको कैसे लगे। ठीक है, मिलेंगे अगली क्लास में, लाइव क्लास जो होगी तो हम मिलेंगे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।